शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
मंगल मूर्ति मारुति नंदन, सकल अमंगल मूल निकंदन।
हाँ तो बच्चों, जो मैंने 4 लाइन माँ के बारे में लिखने को बोली थी वो तुम लोगों ने लिखी? शाबाश। राजू, तुमने लिखा कि नहीं? मैं तुमसे पूछ रहा हूं, लिखा कि नहीं? इधर आओ। अरे इसमें तो कुछ भी नहीं लिखा है। अरे क्लास में क्या सोता रहता है? बोल, जवाब दे। तू ऐसे नहीं बोलेगा, ये बैत तुझसे बुलवाएगी। हाथ खोल, बोल, जवाब दे, बोल, जवाब दे, बोल, जवाब दे।
मास्टर जी इसे मत मारिए, ये माँ के बारे में कैसे लिखेगा कि तो माँ ही नहीं है।
हेलो, दिल्ली से? एक मिनट साहब, आपका दिल्ली से टेलीफोन है।
हेलो, हाँ मैं प्रेम बोल रहा हूँ। कौन, श्रीवास्तव?
रामू काका, पापा किससे बात कर रहे हैं?
हाँ बेटा, दिल्ली में किसी से बात कर रहे हैं बेटा।
दिल्ली में? दिल्ली तो बहुत दूर है,
अरे बेटा, आजकल दिल्ली तो क्या, आसमान में भी कोई हो तो उससे भी बात की जा सकती है।
बादलों के भी ऊपर।
बिल्कुल। <laughs>
तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा काम हो जाएगा। चलो राजू बेटा, बुआ धो लो, खाना खाते हैं।
Hello, telephone exchange.
मुझे भगवान के घर का नंबर चाहिए।
क्या? कहाँ का नंबर?
भगवान के घर का नंबर, मुझे अपनी माँ से बात करनी है।
क्या तुम्हारी माँ भगवान के पास है?
हाँ, वो मेरे पैदा होते ही भगवान के घर चली गई थी। उनसे कहो ना, उनके राजू का फोन है।
एक मिनट। नीता, कोई लड़के का फोन है, वो भगवान का नंबर मांग रहा है, अपनी माँ से बात करना चाहता है। तू उससे बात कर लेना, बेचारे का दिल बहल जाएगा।
जाना यार, क्यों बोर कर रही है?
प्लीज मेरी खातिर 2 मिनट बात कर लेगी तो तेरा क्या बिगड़ेगा?
ठीक है दे।
लो बेटा, अपनी माँ से बात करो।
हेलो,
माँ, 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 मैं राजू बोल रहा हूँ। माँ, तुम्हारा राजू।
जानती हूँ बेटा, मैं भला अपने राजू को नहीं पहचानूंगी?
तू मुझे पहचान गई माँ। माँ तू कैसी है?
मैं मैं अच्छी हूँ।
मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है माँ। तुम भगवान से छुट्टी लेके मेरे पास आ जाओ माँ, तुम आ जाओ।
मैं नहीं आ सकती बेटे, मेरी मजबूरी है।
क्यों नहीं आ सकती? क्या तुम मुझे प्यार नहीं करती माँ?
करती हूँ बेटा, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ।
फिर क्यों नहीं आ सकती? क्या मुझसे कोई गलती हो गई माँ? लो मैं कान पकड़ता हूँ, अब कभी कोई गलती नहीं करूंगा, तुम्हें कभी तंग नहीं करूंगा।
लेकिन राजू बेटा, मैं
आज ना मत करना माँ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ, तुमसे बात करना चाहता हूँ, तुम्हारी गोद में सर रख के सोना चाहता हूँ।
रोते नहीं बेटा, रोते नहीं। तू तो मेरा बहादुर बेटा है ना।
देखो माँ, मैं साफ साफ कह देता हूँ, परसों मेरा जन्मदिन है, अगर तुम नहीं आई ना तो मैं खाना पीना छोड़ दूंगा और अपनी जान दे दूंगा।
नहीं राजू बेटा, ऐसा नहीं कहते।
तो फिर वादा करो कि तुम मेरे जन्मदिन पर जरूर आओगी। आओगी ना माँ?
आऊंगी बेटे,
देखो माँ, भूलना नहीं, जब तक तुम नहीं आओगी मैं केक नहीं काटूंगा।
तेरे जन्मदिन पे तेरी माँ जरूर आएगी बेटे, जरूर आएगी।
अच्छा माँ। बाबूजी, बाबूजी, माँ आ रही है। मैंने अभी उनसे बात की, वो बोली मेरे जन्मदिन पर जरूर आएगी।
तेरी माँ जरूर आएगी बेटे, तेरे जन्मदिन पे तेरी माँ जरूर आएगी।
ए राजू, जल्दी केक काटना यार, बहुत भूख लगी है।
अभी नहीं, माँ के आने के बाद। माँ के आने के बाद? अरे कोई भगवान के घर से वापस आता है क्या? मेरी माँ जरूर आएगी, उसने खुद मुझसे कहा है।
ये लो, इसने तो माँ से भी बात कर ली। लगता है कोई तुम्हारी माँ का भूत होगा।
मेरी माँ को भूत बोलता मैं तेरी जान ले लूंगा। अरे लाइट चली गई, ये लाइट को क्या हुआ?
राजू,
हमेशा की तरह बाबूजी ने आज भी झूठ बोला, आज भी मेरी माँ को नहीं लेकर आए।
लक्ष्मी,
माँ,
बेटा।
खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। आज मुझे मेरी माँ ने बेटा कह के बुलाया है। खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। आज मुझे मेरी माँ ने बेटा कह के बुलाया है। माँ मेरी माँ, माँ मेरी माँ।
मास्टर जी, मेरी माँ आ गई।
हाँ? अच्छा।
काकी काकी, मेरी माँ।
माँ मुझे तेरे आंचल में पलना है, थाम के उंगली तेरे साथ चलना है। पूजा का मेरी वरदान है तू, मेरे लिए तो भगवान है तू। हर मंदिर हर मूरत में बस तेरा रूप समाया है। खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। आज मुझे मेरी माँ ने बेटा कह के बुलाया है।
कलावती, जो मैं देख रहा हूँ वो तू देख रही है ना?
मैं भी वही देख रही हूँ।
मेरा नाम तोताराम, तोताराम, तोता नहीं।
ये लीजिए दवा, वक्त पे पी लीजिएगा, याद से।
दीदी, मेरी प्यारी दीदी, मेरी बहना, मेरा प्यारा गहना, तू हमें छोड़कर क्यों चली आई?
अरे भैया,
मैनावती की कसम, जब से तेरी ढोली उठी मुझे लगा मेरी अर्थी क्यों नहीं उठ गई।
सच दीदी क्या बताऊं, इतना रोए इतना रोए, लगा जैसे म्युनिसिपैलिटी का गड्ढा फट गया हो।
भैया
म्युनिसिपैलिटी का गटर नहीं, पानी का पाइप।
अरे एक ही बात है।
जीजा जी, अब हम आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे।
नहीं नहीं, रोइए मत तोताराम जी, आप चाहें तो खुशी से हमारे साथ रह सकते। लक्ष्मी तुम इनको अंदर ले जाओ, मैं जरा कलेक्टर साहब से मिलकर आता हूँ।
जी,
धन्य है जीजा जी, जीजा जी धन्य है, जीजा जी धन्य है। जीजा जी तो बड़े सीधे लगते हैं मेरी प्यारी बहना, लेकिन अभी तक ये बंगला, जमीन, जायदाद सब अपने नाम करवाया कि नहीं?
तुम फिक्र मत करो भैया, कुछ ही दिनों में सब कुछ हमारा हो जाएगा।
बहना, बहना, हम लुट गए, हम लुट गए, बर्बाद हो गए। ये वसीयत देखी तुमने, ये वसीयत?
ऐसा क्या है मुँह इस वसीयत में?
अरे मैनावती, इस वसीयत में है मेरी बहना का दुर्भाग्य। हमने तो अपनी बहना की शादी प्रेम बाबू जैसे विदुर से इसलिए रचाई थी ताकि उनकी जायदाद पर अपना हक जमा ले, लेकिन हो गया बिल्कुल उसका उल्टा। प्रेम बाबू निकले बिल्कुल निकम्मे, वो तो सिर्फ इस जायदाद की देखभाल के लिए है, इस पर उनका कोई हक नहीं है।
हाँ?
पूरी चुड़ैल निकली राजू की माँ, मरने से पहले सारी जायदाद राजू के नाम कर गई।
हे राम, सत्यानाश हो गया।
सत्यानाश नहीं मैनावती, सवा सत्यानाश। उस चुड़ैल ने वसीयत में यह भी लिखवा दिया है कि जब तक राजू की शादी नहीं हो जाती और शादी के बाद राजू की बीवी की रजामंदी नहीं होती, राजू अगर चाहे भी तो जायदाद किसी और के नाम नहीं कर सकता।
अरे हमारा तो ठीक है, लेकिन उसका क्या होगा जो बहना के कोख में पल रहा है? उसे तो उसका हक मिलना चाहिए।
अरे बिल्कुल मिलना चाहिए भाई।
मेरी कोख के बच्चे को उसका हक जरूर मिलेगा। देखना भैया, मैं राजू को अपने बस में इस तरह करूंगी कि आज के बाद वो जागेगा तो माँ कहेगा, सोएगा तो माँ कहेगा, जिएगा तो माँ कहेगा और मरेगा तब भी माँ कहेगा। कितने मन गेहूं बेचे मुनीम जी?
16 मन माँ जी।
ठीक है, लौटते वक्त वसूली करते आइएगा।
जी माँ जी।
बेटे, तुझे मालूम है ये मुनीम कितना पढ़ा लिखा है?
बहुत पढ़ा लिखा है माँ, ये अंग्रेजी भी बोलता है।
तो फिर हमारे सामने झुककर हाथ जोड़ के क्यों खड़ा है?
इसलिए जो पढ़े लिखे होते हैं वो दूसरों का आदर करते हैं।
नहीं बेटा, इसलिए कि हमारे पास बहुत पैसा है और ये पैसा तेरे पिताजी ने खेतों में काम करके कमाया है।
लेकिन माँ, आदमी पढ़ लिख कर ही तो।
नहीं बेटे, मैं तुझे समझाती हूँ, आ मेरे साथ। देख, सब लोग तेरे पिताजी के सामने कैसे हाथ बांधे खड़े हैं। वो जो काले कोट वाला है ना, वो वकील है। वो जो सफारी में है वो तहसीलदार है। बाकी सब भी पढ़े लिखे हैं। पढ़ लिख कर आदमी सिर्फ नौकर बन सकता है बेटे।
मुझे नौकर नहीं बनना है माँ, मैं मालिक बनूंगा।
मालिक बनना है तो खेतों में काम कर, क्योंकि असली खजाना किताबों में नहीं जमीन में छुपा है बेटा।
मैं खेत में काम करूंगा।
शाबाश बेटा, तो फिर इन सब की क्या जरूरत है? ला, मैं फेंक देती हूँ।
इसे नहीं माँ, इस पर तुम्हारा नाम लिखा है। तुम कहती तो मैं इसे फाड़ डालता हूँ।
देख बेटा, ये हमारी जमीन का वो हिस्सा है जो बरसों से बंजर पड़ा हुआ है। यहाँ अनाज तो क्या, घास का एक तिनका भी पैदा नहीं हुआ। तुझे अपनी मेहनत से इस बंजर जमीन को हरे भरे खेतों में बदलना होगा।
ये क्या कर रही हैं आप? इस नन्ही सी जान पे इतना बड़ा बोझ डाल रही हैं।
जिस जगह पे हट्टे कट्टे नौजवान एक घास का तिनका नहीं उगा सके, उस बंजर जमीन को ये बच्चा क्या उपजाऊ बनाएगा?
अरे अरे क्या कर रहा है? नीचे उतार, छोड़ छोड़।
माँ तू खुश है ना? देख देख कैसे खेत लहरा रहे। अरे ये तो बंजर जमीन थी, अगर तूने कहा होता तो मैं रेगिस्तान में भी हरियाली पैदा कर देता। माँ का हुक्म हो और बेटा ना माने।
मेरे पत्थर भरे हैं।
अरे अरे अरे, क्या इतने में थक गए?
छठी बैग उठा के ला रहा हूँ। लगता है रमेश भैया हमेशा के लिए घर छोड़ के जा रहे हैं। मैं तो मर गया।
अरे पांडु, ये क्या बीवी के साथ गुजर पुसर कर रहा है? घर में वक्त नहीं मिलता क्या? सामान रख दिया ठीक से?
वही तो कर रहा हूँ।
Hey, you don't shout on me.
I I
आया? okay, चलो ठीक से डिक्की बंद कर दो, कोई चीज ना रह जाए। समझ गया? नमस्ते दीदी।
चल रमेश जल्दी कर, देर हो रही है।
हाँ। <laughs> ठीक से जाना, ठीक से।
चलता हूँ मामा।
तुम लोगों की बहुत याद आएगी, मेरी याद साथ में ले जाना। हाँ, bye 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 bye. अरे मैं क्या शैतान हूँ? ये मुझे देखकर चिल्लाई क्यों?
अगर आप शैतान होते तो नहीं चिल्लाती, लेकिन नंगे से तो नारायण भी घबरता है।
नंगा ने तो कपड़े पहने हुए हैं।
लेकिन आपने कहा पहने?
क्या बात।
गमछा ले लो।
इस तरह से गाड़ी रोकने का क्या मतलब है? हटो सामने से, हमें देर हो रही है।
हम तो सिर्फ देर कर रहे हैं, लेकिन तुमने तो अंधेर मचा रखा है लक्ष्मी देवी, जो हमारी जमीन हथिया कर बैठ गई हो।
तू किस जमीन की बात कर रहा है? वो जमीन हमारी है और हमारी ही रहेगी।
झूठ बोल रही हो तुम। वो जमीन हमारे पुरखों की है, और अगर तुमने सीधी तरह से जमीन हमारे हवाले न की तो मुझे टेढ़ी उंगली से घी निकालना आता है।
कमीने, मुझको धमकाता है? तुझसे जो बन पड़ता है कर ले, तुझ जैसे कुत्तों के मुंह नहीं लगती। चलो ड्राइवर। गाड़ी छूटने का वक्त हो गया और अभी तक राजू नहीं आया।
माँ, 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 वो चंदू हलवाई से रमेश के लिए बादाम का हलवा बनवा रहा था ना, इसी में देर हो गई।
कहाँ रह गया था बेटा? अच्छा।
अरे चल रमेश, गाड़ी में बैठ, गाड़ी चल पड़ी। अरे रुक रुक रुक, माँ के पाँव तो छू। चल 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 चल, नहीं तो गाड़ी छूट जाएगी।
जीते रहो बेटा, जाओ जल्दी।
हाँ
माँ चलता हूँ।
अच्छा बेटा।
अरे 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 रमेश, ये हलवा तो मैं तुझे देना ही भूल गया। इसे रोज दूध के साथ खाना, इससे दिमाग बहुत तेज होता है। और देख, ये तेरा आखिरी साल है, खूब मन लगा के पढ़ना। माँ का सपना है कि तू बहुत बड़ा डॉक्टर बने और ये सपना तुझे पूरा करना है, समझ गया ना रमेश? अपना ख्याल रखना, पहुंचते ही खबर देना।
हाँ हाँ ठीक है भैया, अब तुम जाओ।
इसका क्या मतलब है?
मतलब साफ है, चुपचाप इस पर दस्तखत कर दो वरना।
मुझे धमकी देता है हरामजादे?
मुझे हरामजादा कहती है तो तू कौन सी देवी है? सारा गांव जानता है कि तू कितनी नीच और घटिया किस्म की औरत है। हजारों पापी मरते हैं तो तुझ जैसी पापिन पैदा होती है।
मेरी माँ को गाली दी, मेरी माँ को, मेरी माँ को, मेरी माँ को गाली दी, खून पी जाऊंगा। मेरी माँ को गाली देता है, मेरी माँ को गाली देता है। ऐसा नहीं छोड़ूंगा, जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मार डालूंगा तुझे।
मुझे छोड़ दो।
राजू, मैं कहती हूँ छोड़ दे इसे राजू।
नहीं मां, आज तो ऐसा जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
तुझे मेरी कसम है, छोड़ दे इसे।
अरे ये कोई इंसाफ है? तिवारी अपना हक मांग रहा था तो उसकी जान लेने पर तुल गया।
अजी उसे क्या मालूम सही क्या और गलत क्या है, वो तो बस अपनी माँ के प्यार में अंधा है।
जाने क्या मंत्र मार रखा है इस कमबख्त ने। बेटा सौतेला है मगर सगे बेटे से ज्यादा प्यार करता है, एकदम पागल बना रखा है।
राजू तो खैर सौतेला है, इसने तो अपने पति तक को पागल बनाकर कमरे में बंद कर दिया है।
बाबूजी, इससे पहले वो राक्षस आ जाए, आप जल्दी से खा लीजिए।
भूख मेरे पेट में नहीं, मेरे सीने में है पांडु। पेट तो जानवर भी रूखा सूखा खाकर भर लेता है, लेकिन मैं एक जानवर की नहीं इंसान की जिंदगी जीना चाहता हूं। मैं इस नरक से निकलना चाहता हूं। या मेरा दम घुटता है पांडु, या मेरा दम घुटता है।
हौसला रखिए बाबूजी, हौसला रखिए। एक बात पूछूं, आप और इस कालकोठरी में कुछ समझ में नहीं आता।
20 साल पहले की बात है, जब मैं राजू के लिए इस घर में एक मां लेकर आया था, लेकिन मैं ये नहीं जानता था कि उसने सिर्फ दौलत के लिए मुझसे शादी की थी। जब उसे पता चला कि सारी जायदाद राजू के नाम है, तो उसने राजू को अपने वश में करने के लिए उसे पढ़ने लिखने नहीं दिया। और इस बात का मुझे पता चला तो स्कूल नहीं जाएगा तो मैं तेरी टांगें तोड़कर रख दूंगा।
अरे अरे, ये आप क्या कर रहे हैं? मासूम बच्चे को मारिए मत। मैंने मालकिन से भी कई दफा कहा, लेकिन उन्होंने भी कुछ।
क्या लक्ष्मी ये सब जानती है? लक्ष्मी! फिर मुझे रास्ते से हटाने के लिए मेरी पत्नी और उसके भाई ने मिलकर साजिश की। लक्ष्मी! और
अरे बहना, जीजा जी के होश में आते ही उनको एक खुराक और पिला देना।
जी।
लक्ष्मी, मेरा सर चकरा रहा है।
आप ये दवा पी लीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
ये दवा नहीं पीऊंगा मैं ये दवा नहीं पीऊंगा। मेरी बेहोशी का फायदा उठाकर मुझे ऐसी दवा पिला दी जिससे कुछ देर के लिए मैं अपने दिमाग का संतुलन खो बैठा और रस्सी को भी सांप समझने लगा।
बचाओ, मुझे काट लेगा, सांप, बचाओ, ये मेरी जान ले लेगा।
मैं समझ गया कि ये सारी साजिश मेरी पत्नी की है। सबको मेरे खिलाफ भड़काने के बाद मेरे मासूम राजू को भी मुझसे छीनना चाहती है। ये मत समझ कि मैं तुझे छोड़ दूंगा, मैं तेरी जान ले।
अरे मेरे भांजे को मार दिया, अरे मेरे भांजे को मार दिया, अरे मेरे भांजे को मार दिया।
और उस दिन के बाद मुझे हमेशा के लिए पागल करार दे दिया गया। सारी दुनिया मुझे पागल समझती है, इस बात का मुझे गम नहीं। दुख तो मुझे इस बात का है कि मेरा अपना खून, मेरा राजू भी मुझे पागल समझता है।
हम जानते हैं बाबूजी, आपको कुछ नहीं हुआ और एक न एक दिन राजू भैया को भी असली बात का पता चल जाएगा। आइए बाबूजी, बैठिए, आप खाना खा लीजिए। लीजिए ना बाबूजी।
आइंदा ऐसी जुर्रत की ना तो याद रखना, धक्के मारकर घर से नौकरी से निकाल दूंगी तुझे।
अब खड़ा खड़ा मेरी मुर्गी को क्या देख रहा है? चल भाग, निकल निकल हरामजादा। हीरा जी अच्छा खाना खाओगे, मुर्गी खाओगे? ये ले बाजरे की रोटी और प्याज खा, सेहत के लिए बहुत अच्छा है। खा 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 खा।
राजू, राजू।
आया माँ। क्या है माँ?
राम प्रसाद जी के बेटे की शादी का कार्ड आया है, हम दोनों को बुलाया है।
मैं वहां जाकर क्या करूंगा, तुम चली जाना ना।
अरे बेटा, वो अपने नजदीक के रिश्तेदार हैं, नहीं जाएंगे तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा।
ठीक है, कब जाना है?
बस कल सुबह तक पहुंचना है।
कल सुबह तक?
चालू, सरस्वती, विमला, अरे जल्दी आओ, बारात आ गई। अरे हटना, उधर देखने दे।
आप ही का नाम राजू है?
हाँ।
वहाँ दूल्हे मियाँ आपका इंतजार कर रहे हैं, चलिए।
वो शायद मैं कोई सपना देख रहा था।
ये राजू कहाँ रह गया?
अरे जवान लड़का है, यहाँ वहां कहीं टहल रहा होगा। ये लो, वो आ गया।
नमस्ते।
कहाँ रह गया था तू?
माँ वो मैं
अब वो छोड़, चल बैठ बच्चों के पास। चल।
मुहूर्त का समय हो गया, कन्या को बुलाइए।
बस आई ही समझ लीजिए पंडित जी, 2 मिनट।
राजू, क्या हुआ बेटा?
हाँ? कुछ नहीं माँ, वो हिचकी आ गई।
चल बैठ जा।
ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज।
चल जाते हैं, चल। राजू, अरे अब कहाँ जा रहा है तू?
क्या माँ? माँ वो हिचकी।
हाँ? क्या हो रहा है तुझे?
पानी।
ठीक है, जा पानी पी के आ जल्दी।
आपके दांत बहुत अच्छे हैं। आप बंदर छाप दंत मंजन इस्तेमाल करती है ना? मैं भी वही करता हूँ। ये देखिए।
बहन जी, बहन जी शरबत पीजिए।
ना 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 ना, इसे मत पीजिएगा। अरे भाई तुम इसे ले जाओ।
रुक जाओ, क्यों ना पीऊं, मुझे प्यास लगी है।
अरे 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 अरे, देखिए भलाई इसी में है कि आप ये शरबत ना पिए। अरे खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो? चलो जाओ यहां से, जाओ यहां से।
क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आपने मुझे शरबत पीने से क्यों रोका?
देखिए वो आपका नाम क्या है?
सरस्वती। नाम को मारो गोली, पहले मेरे सवाल का जवाब दो।
देखिए सरस्वती जी, जो शरबत आप पीने जा रही थी उसमें बर्फ मिली हुई थी, बर्फ। अगर आप वो बर्फ वाला शरबत पी लेती तो आपको थोड़ी देर में छींक आ जाती, खांसी शुरू हो जाती, बुखार हो जाता, दर्द के मारे अंग अंग टूटने लगता और बुखार आपको धीरे धीरे अपने गिरफ्त में ले लेता और फिर आपको निमोनिया हो जाता। और अगर आपको निमोनिया हो जाता तो मुझे अच्छा नहीं लगता, है ना?
आपकी सहेली तो नाराज होकर चली गई।
उन्हें मनाने का एक ही तरीका है।
वो क्या?
सरस्वती को गुलाब बहुत पसंद है।
गुलाब? लेकिन गुलाब यहाँ?
वो जो सामने मोटी बैठी है ना, उसके जूड़े से गुलाब का फूल निकालकर सरस्वती को दे दो, बस खुश हो जाएगी।
हाँ? अच्छा।
हाँ। सरस्वती, वो देख, वो देख, अब मजा आएगा।
ये बहन जी, हम तो गुलाब लेने गए थे, यहाँ तो गुलदस्ता ही हाथ में आ गया।
ऐसा अनर्थ मत कीजिए। मैंने जो 3 लाख रुपए का वादा किया था वो मैं आपको दे चुका हूं। अब 2 लाख रुपए मैं और कहां से लाऊं?
देखो, आपने वादा किया था तब से आज तक सब चीजों के भाव दुगने हो गए, तो मैंने अपने बेटे का भी भाव बढ़ा दिया। अब तो 5 लाख मिलेंगे तो ये शादी होगी, वरना मैं तो ये चला अपने बच्चों को लेकर।
लेकिन
चलो
राम प्रसाद जी जरा इधर आइए। तुम भी इधर आ जाओ बच्चों। देखिए राम प्रसाद जी, बात यह है कि मैं आपकी शुभ चिंतक हूँ और आपको सही सलाह देना मेरा कर्तव्य है। आजकल सरकार दहेज मांगने वालों के खिलाफ बहुत सख्त हो गई है। अगर किसी ने शिकायत कर दी तो पुलिस आपके सर पर 10 जूते मारेगी।
अच्छा।
और उसके बाद तुम्हारे बाल पकड़कर घसीटते हुए मंडप से बाहर ले जाएगी।
अच्छा।
और उसके बाद 3 साल कैद बामुशक्कत और रोज जेल में 2 मन आटा पीसिंग एंड पीसिंग एंड
पीसिंग।
बापू, मैं आटा नहीं पीसूंगा।
तो मैं भी नहीं पीसूंगा। तो जा जाके बैठ जा बेदी पे।
हाँ, पंडित जी मैं आ गया, मंत्र शुरू कीजिए।
अच्छा बद्री प्रसाद जी, हम चलते हैं।
आपने शादी में आकर हमारा मान बढ़ा दिया।
ये तो हमारा फर्ज था।
नमस्ते।
अच्छा
भाई साहब, सरस्वती जी कहाँ मिलेंगी?
नमस्ते। क्यों?
उन्होंने तस्वीर खिंचवाई थी, वो देने आया हूँ।
ये तस्वीर आप मुझे दे दो, मैं दे दूंगा।
आप कौन?
मैं उनका वो
तो ये लो।
चल राजू बेटा, देरी हो रही है।
चलो माँ।
धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा। अरे धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा। सैया भैया छोड़ना, कच्ची कलियां तोड़ना। सैया भैया छोड़ना, कच्ची कलियां तोड़ना।
दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया। दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया। तू है मेरी दिलरुबा, क्या लगती है बार बार। तू है मेरी दिलरुबा, क्या लगती है बार बार।
धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा। अपना कहा जो पिया तूने मुझे, मैं मीठे मीठे सपने सजाने लगी।
देखा मेरी रानी जब मैंने तुझे, मेरी सोई सोई धड़कन गाने लगी।
जादू तेरा छाने लगा, मेरी नस नस में समाने लगा।
खुद को मैं भुलाने लगा, तुझे सांसों में बसाने लगा।
रिश्ता अब ये रिश्ता, साथी टूटेगा ना तोड़े कभी।
दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया।
अरे धक धक करने लगा, हमारा जिया डरने लगा।
उलझी है काली काली लट तेरी, जरा इन जुल्फों को सुलझाने तो दे।
इतनी भी क्या है जल्दी तुझे, घड़ी अपने मिलन की तू आने तो दे।
ऐसे ना बहाने बना मेरी रानी, अब तो बाहों में आ।
ऐसे ना निगाहें मिला, कोई देखेगा तो सोचेगा क्या।
मस्ती छाई है मस्ती, आके लग जा गले से अभी।
धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा। धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा। सैया भैया छोड़ना, कच्ची कलियां तोड़ना। सैया भैया छोड़ना, कच्ची कलियां तोड़ना।
दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया। दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया। तू है मेरी दिलरुबा, क्या लगती है बार बार। तू है मेरी दिलरुबा, क्या लगती है बार बार।
धक धक करने लगा, हमारा जियरा डरने लगा।
दिल से दिल मिल गया, मुझसे कैसी ये हया।
अरे अरे वो कहाँ गई और तू कहाँ से आ गया?
2 घंटे से उठक बैठक करवा रहे हो और पूछ रहे हो मैं कहाँ से आ गया? अच्छा हुआ मैंने तुझे वक्त पे रोक लिया, वरना मैं किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहती। अपना रहता।
अरे इतना मजेदार सपना देख रहा था, सारा मजा किरकिरा कर दिया गधा कहीं का।
सपना? आई राजू भैया, राजू भैया बताओ ना कौन है सपने में?
सरस्वती नाम है उसका, गंगापुर की रहने वाली है।
और तुम्हें उससे प्यार हो गया है ना?
घबराओ मत राजू भैया, ये हनुमान तुम्हें वचन देता है, कल ही सीता और राम का मिलन करवा के ही रहेगा। 200 रुपया दो ना।
अरे 200 रुपए क्या, तू 400 रुपए ले ले, मगर मेरी उससे मुलाकात करवा दे।
घबराओ मत, मुलाकात हो गई समझो। ये देखो।
चोर कहीं का, हफ्ता दिए बिना चोरी करता है। चल अरे चल।
भगवान तेरा भला करे बाबा, अंदर खबर ले। Thank you बाबा।
ढूंढते ढूंढते सुबह से दोपहर हो गई, लेकिन अभी तक मिली नहीं। एक काम करते पांडु, तू उस तरफ ढूंढ, मैं इस तरफ ढूंढ।
अच्छा राजू भैया।
मर गया।
खान साहब, खान साहब।
सुल्ताना क्या हुआ? सुल्ताना क्या हुआ?
खान साहब, एक मवाली मुझे छेड़ के भाग गया।
छेड़ा? तुमको छेड़ा? लाहौल बिला कुव्वत।
ये क्या देख रहे हैं? ये देखो, ये मेले में एक भी लड़की अच्छी नहीं।
ये ठीक है, ये दे दो। हाँ।
भाभी, भाभी।
क्या हुआ सुल्ताना? क्या हुआ सुल्ताना? क्या हुआ?
यही मवाली मुझे छेड़ रहा था।
मैं तेरे को नहीं छोड़ेगा। तू का औलाद, तुमने मेरा बीवी को दूसरी बार छेड़ा है।
दूसरी बार नहीं, पहली बार ही छेड़ा है।
पहली बार? अबे आखिरी बार छेड़ा है। मैं तेरे को जिंदा नहीं छोड़ेगा।
असली है क्या?
असली है।
देखो कौन आया, भागो भागो भागो। हंसता मजाक उड़ाता, मारते क्यों है? राजू है, राजू, राजू है, राजू है।
क्या हुआ, मिली कि नहीं?
मिली थी मुझे, मेरी मौत मिली थी।
मौत तो तुझे अब मिलेगी। साले पैसे ऐंठने के लिए तूने झूठ बोला था ना कि मेले में मिलेगी। अब मैं तुझे ऐसी सजा दूंगा कि तू भी याद रखेगा।
मेरी बात तो सुनो राजू भैया। क्या
क्या हुआ पांडु, क्या हुआ? लड़की तो मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई।
अरे भाई हमें भी तो बताओ क्या मिल गई?
अरे वही काठ का उल्लू है जो हाथ धोकर शादी में मेरे पीछे पड़ गया था।
इससे पहले कि ये दोबारा पीछे पड़ जाए, चल यहाँ से भाग चलते।
अरे मिल गई।
अरे भाई बताओ तो सही, आखिर क्या मिल गई?
अरे इनकी दिलरुबा मिल गई, महबूबा मिल गई।
हम भी तो देखें कहाँ है वो।
अरे वो रही। अरे ऐसा कैसा हो गया? मेरी भाभी अभी अभी तो अच्छी थी, शादी के पहले गधी हो गई। अब मेरे राजू भैया को भी गधा होना पड़ेगा।
उल्लू बेवकूफ, ये तेरी भाभी नहीं है।
यही भाभी है।
अबे नहीं है, चुप, चल
अभी अभी तो पाँव बढ़ गए। भाभी, मैं आता हूँ भाभी।
वो बड़ा चक्कर देखा? चल उस पे बैठते हैं, बड़ा मजा आएगा।
ओ, देखकर नहीं चल सकता अरे क्या हरामी बुढ़ा है ये।
मेरी डार्लिंग।
चल चल।
Please darling.
ये बुढ़े, पेट में आंत नहीं है, मुंह में दांत नहीं है, चुम्मा लेगा?
चुम्मा दांतों से थोड़ी लिया जाता है, चुम्मा तो लिया जा।
साला खुसट।
हर की बुढ़े, मैं तेरे से चुम्मा मांगती हूँ ना, मेरे को बोलता है मुंह में दांत नहीं है, और यहाँ पराई औरतों का चुम्मा लेने के लिए आया है, हैं? चल तुझे ऐसे चुम्मे दूंगी कि तू भी जिंदगी भर याद रखेगा, समझ में आया ना? चल घर चल, ये है ना चौखटा, चौक ठीक कर दूंगी, चल।
तेरे पागलपन की वजह से वो हमारे हाथों से निकल गई।
पागल तो तू भी हो गया था राजू भैया। हाँ कहाँ ढूंढेंगे?
अरे वो तो ठीक है, लेकिन अब ढूंढेंगे कहाँ उसे?
हाँ आइडिया राजू भैया, तुम्हारे पास कितने पैसे?
क्यों?
तुम्हें क्या करना है बोला, कितने पैसे?
5000 रुपए।
5000? अबे हट हट हट, बुड्ढा जवान हो जाएगा। अबे हट हट। सुनिए भाइयों सुनिए, एक विशेष सूचना। मेहरबानों, कदरदानों, मेजबानों, सुनिए, ये लड़की मेले में गुम हो गई है। मेरे भाइयों जरा इसे गौर से देखो, देखो गौर से देखो। तो कोई इस लड़की को ढूंढ के देगा उसे 5000 का इनाम मिलेगा।
मैं लड़की ढूंढता हूँ। 5000।
अरे
चलो
5000
लाचार को ढूंढने दो बाबा, हटो हटो। कहाँ गई ये 5000 वाली चिड़िया भगवान के नाम पर? कहाँ गई ये 5000 वाली चिड़िया अल्लाह के नाम पर?
कहाँ चली? स्नेहल तू बैठ, मुझे चक्कर आ रहा है, मैं जाती हूँ।
अरे मिली, अरे मिली, मिल गई।
अरे माफ करना बाबा, आपको लगी तो नहीं?
अरे अरे भाई, कोई तेल वाली दुकान तक मुझे पहुंचा दे।
मैं पहुंचा देती हूँ बाबा।
अरे जीती रहो बेटी, भगवान तुम्हारा भला करे।
इस तरफ।
जीती रहो बेटी।
कितना बजे है?
11:30। भगवान तेरा भला करे, अल्लाह तेरा भला करे,
इसका बच्चा मेरा बीवी के पास करा लेता। जाओ इधर से, चलो इधर से।
बाबा आइए ना।
चलो बेटी, भगवान तुम्हारा भला करे, बड़ी अच्छी बेटी है, भगवान तुम्हें जिंदगी भर सुखी। बेटी बेटी छोड़ दो मुझे आकर, भगवान तुम्हारा भला करे, बेटी छोड़ दो मुझे, भगवान तुम्हारा भला करे।
खान साहब वो देखिए।
कवित का बच्चा किधर जाती? मेरा बीवी को भगाता है, मेरा बीवी को छेड़ता है, मैं तेरा बोझ बनाएगा।
भैया ये कितने की है?
2 रुपए का एक।
अच्छा।
अरे ये लड़कियों 5000 वाली।
आज यहाँ से भाड़ में गया हफ्ता, मुझे उस लड़की की तलाश है। लड़की क्या है?
हवलदार साहब, वो गुंडे मेरे पीछे पड़े हुए हैं।
आप जाइए, मैं आपकी कुछ मदद नहीं कर सकता, जाइए।
लेकिन
ये वही लड़की है जिसकी हमें तलाश है, 5000 वाली।
हाँ?
मदद कर सकता हूँ।
ये आप क्या कर रहे हैं?
अरे ये क्या करता है, देखता नहीं मामला फिट हो गया।
पहले मैंने इस लड़की को देखा, मेरे अरे हटो हटो, मैंने इसे हथकड़ी पहनाई है, 5000 मुझे मिलने चाहिए।
तो इन सबको मेरे पीछे तुमने लगा रखा है, आखिर तुम चाहते क्या हो?
कहते हुए शर्म आती है।
शर्म आती है और बेशर्मों की तरह मेरे पीछे पड़े हो। आखिर तुम्हारा मेरा रिश्ता क्या है?
कहने वाले इसे जन्म जन्म का रिश्ता कहते हैं।
जन्म जन्म का जन्म जन्म का रिश्ता, और वो भी तुमसे। अपनी शक्ल देखी आईने में, लंगूर कहीं का। खबरदार, खोलो इसे, जल्दी खोलो।
खबर करो, अरे खोलता हूँ बाबा।
आया बड़ा राजकुमार बनने।
अजीब लड़की है,
भाभी नाराज हो गई।
राणा, भैरव सिंह राणा नाम है मेरा। जो हमारी शक्ल एक बार देख ले वो 7 जन्म तक नहीं भूल सकता। मैं वही हूं जिसे तेरे बाप के गवाही देने पर 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा हुई थी। किया क्या था मैंने? एक लड़की की इज्जत ही तो लूटी थी बस। और आज सबके सामने मैं तेरी इज्जत उतारूंगा।
आजा मेरी दुल्हनिया आजा। देखो पंडित जी, इस गधे की इस गधे के साथ शादी करवा दो ताकि ये गांव की किसी लड़की को आंख उठा के ना देख सके। जल्दी करवा दो, करवा दो। शादी जल्दी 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 मंत्र पढ़ो।
मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षम मंगलाय तनोहरि। एकदंतो महाबुद्धि
शाम होने वाली है, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ाता हूं। पांडु, माजी से कहना कि मैं घर देर से पहुंचूंगा।
अच्छा राजू भैया।
चलो सरस्वती। इस आंधी और तूफान ने तो नाक में दम कर दिया है। जब तक ये तूफान थम ना जाए हमें यहीं रुक जाना चाहिए। क्यों सरस्वती जी? अरे आप तो ठंड से कांप रही हैं। आइए बैठिए, बैठिए ना, मैं जब तक आग जलाने का इंतजाम करता हूं। बैठिए। और देखिए, आप आग अच्छी तरह से सेकिएगा, वरना थोड़ी देर में आपको छींक आ जाएगी, फिर खांसी शुरू हो जाएगी, बुखार चढ़ने लगेगा, दर्द के मारे अंग अंग टूटने लगेगा, और फिर धीरे धीरे बुखार आपको अपने गिरफ्त में ले लेगा, और फिर
और फिर मुझे निमोनिया हो जाएगा और वो आपको अच्छा नहीं लगेगा, है ना?
राजू, आज मेले में मेरी इज्जत बचाकर तुमने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है।
इसमें एहसान की क्या बात है? एक मर्द होकर एक औरत के सम्मान की रक्षा ना कर सके तो उसका मर्द होकर जन्म लेना ही बेकार है।
अरे, आपके हाथ पे तो चोट लगी है।
अरे ये तो कुछ नहीं है, जरा सी खरोंच है, ठीक हो जाएगी।
एक मिनट राजू जी, अभी तो एक मामूली सी खरोंच है, धीरे धीरे बड़ा घाव बन जाएगा, नासूर हो जाएगा और फिर जहर फैलने लगेगा। और अगर जहर फैल गया तो मजबूरन आपका हाथ काटना पड़ेगा, और अगर आपका हाथ काटना पड़ा तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, है ना?
आप भी बड़ी वो हैं सरस्वती जी, आपने हमारी गोली हम ही को खिला दी।
Koyal Si Teri Boli, सूरत है कितनी भोली, Koyal Si Teri Boli, सूरत है कितनी भोली, नैन तेरे गजरारे, होठ तेरे अंगारे, तुझे देख के दिल मेरा खोने लगा।
बातों में तेरी सरगम, छन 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 छन, मन को लुभाए प्रीतम, छन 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 छन, रंग तेरा रंगीला, तू है छैल छबीला, तुझे देख के कुछ मुझे होने लगा।
यौवन की तू मलिका, खिल के तेरा बदन महके।
आओ जो पास तेरे सांसों का चमन महके।
ओ यौवन की तू मलिका, खिल के तेरा बदन महके।
आओ जो पास तेरे सांसों का चमन महके।
अंगों से तेरे रस बरसे,
तेरे लिए जीवन तरसे।
मेरे होश लिए जाते हैं कंवारे तेरे कंगना।
तूने मुझे बेचैन किया,
तूने भी तो मेरा चैन लिया।
बातों में तेरी सरगम। छन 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 छन, मन को लुभाए प्रीतम। छन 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 छन, रंग तेरा रंगीला, तू है छैल छबीला, तुझे देख के कुछ मुझे होने लगा। ला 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 ला।
ओ हो ला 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 ला।
तूने मेरे तन को छुआ, मन में हुई कोई हलचल।
दिल मेरा डोल गया, ऐसे उड़ा तेरा आंचल।
तूने मेरे तन को छुआ, मन में हुई कोई हलचल।
दिल मेरा डोल गया, ऐसे उड़ा तेरा आंचल।
प्रीत के रंग रंगाऊं चुनर,
नाम तेरे लिख दी है उम्र,
बन के मैं आऊंगी दुल्हन तेरे अंगना।
तेरे मिलन की प्यास जगी,
कैसे कहूँ क्या आग लगी।
Koyal Si Teri Boli, कुकु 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 कुकु, सूरत है कितनी भोली। कुकु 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 कुकु, नैन तेरे कजरारे, होठ तेरे अंगारे, तुझे देख के दिल मेरा खोने लगा।
सुनिए सुनिए, कहाँ खो गए थे आप?
हाँ?
किसी के ख्यालों में।
हम भी तो सुने किसके ख्यालों में खो गए थे आप।
जानना चाहोगी?
हाँ।
तो आओ मेरे साथ। वो तुम हो। क्या मुझसे कोई भूल हो गई?
हाँ, तुमने बहुत बड़ी भूल की है राजू, बहुत बड़ी भूल की है।
तो इसे भूल ही समझ लो सरस्वती। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, सच्चे दिल से प्यार करता हूँ।
भगवान के लिए चुप हो जाइए, मेरे लिए सब कुछ सुनना भी पाप है। मैं किसी और की होने वाली हूँ, मेरी मंगनी हो चुकी है।
सरस्वती, अनजाने में मैंने तुम्हारा दिल दुखाया, मुझे माफ कर दो। चलो मैं तुम्हें घर छोड़ाता हूँ।
वो देखो आ गए।
मैंने पहले ही कहा था मैं नहीं मानता हूं। हाँ भाई तुम कहते हो तो। अरे वो देखो।
दीवान साहब, पूछे अपनी होने वाली बहुरानी से कि रात भर कहां थी और क्या कर रही थी।
श्यामलाल जी, आप ही पूछिए अपनी बेटी से।
कहां थी रात भर? बोल, जवाब दे। क्या कर रही थी हरामजादे के साथ?
बाबूजी, आप भी मुझे गलत समझ रहे हैं?
अगर रात भर जवान बेटी घर न लौटे तो एक बूढ़ा बाप क्या समझेगा, क्या समझाएगा इन दुनिया वालों को? ये दिन देखने से पहले मुझे मौत आ जाती तो अच्छा था।
बाबूजी, ऐसी बात नहीं है। दरअसल रात भर हम लोग एक तूफान में फंस गए थे।
कौन से तूफान की बात कर रहा है बेतू? क्या वासना के उस तूफान की जो रात भर तुम्हारे दिलों में एक दूसरे को देखकर उठ रहा था, या फिर उस तूफान की जहां मां बाप और समाज की परवाह के बगैर एक कुंवारी लड़की अपनी शर्म के गहने उतारकर एक पराये मर्द के सामने नंगी हो जाती है?
ये झूठ है।
अगर ये झूठ है तो तू क्या रात भर इसकी आरती उतार रहा था?
छी छी छी, इसने तो अपने साथ साथ पूरे गांव का भी मुंह काला कर दिया।
अरे अब कौन बिहाएगा हमारी बहन बेटियों को? कौन नाता जोड़ेगा इस गांव के साथ?
अरे मैं तो कहता हूँ जिसने रिश्ता किया होगा वो भी तोड़ देगा।
ठीक कहा तुमने, मैं भी ये रिश्ता तोड़ता हूँ। ऐसी बदचलन बेहया आवारा लड़की को मैं अपने घर की बहू नहीं बना सकता। चल बेटे।
रुक जाइए, मेरी बात सुनिए। जो इल्जाम इस मासूम पे लगाए जा रहे हैं वो झूठे हैं। मैं भगवान की कसम खाकर कहता हूं, ये गंगा की तरह पवित्र है। हमने कोई पाप नहीं किया, कोई पाप नहीं किया। ये रिश्ता मत तोड़ो मेरे भाई, ये रिश्ता मत तोड़ो।
अरे ऐसी कुल्टा को मैं अपनी पत्नी तो क्या अपनी रखैल तक ना बनाऊं।
तू इसका होने वाला पति ना होता तो मैं इस बात का मुंह तोड़ जवाब देता।
क्या बोला बे तू? मुंह तोड़ जवाब देता? साले एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। अरे साले, गांव वालों देखते क्या हो? दिखा दो इसे हमारे गांव की इज्जत से खेलने का क्या अंजाम होता है। मारो साले को।
रुक जाओ, मैं कहती हूँ रुक जाओ। अब अगर किसी ने इसको हाथ लगाया तो काट के रख दूंगी।
अरे धौंस किसे देती है साले? मारो साले को।
ए भैरव, हिम्मत है तो हाथ लगा के दिखा, दिखा ना हाथ लगा के। ए हरिया, हिम्मत है तो हाथ लगा के दिखा, लगा के दिखा।
तू आना, आगे बढ़ो, हाथ लगा के दिखा, दिखा ना। एक निहत्थे बेकसूर को इतनी बेरहमी से मार रहे हो तुम लोग। अरे तुमने क्या समझ रखा है कि इसे चूड़ियां पहन रखी है या तुम लोगों की लाठियों का जवाब नहीं दे सकता? अरे चाहे तो एक ही बार में तुम सबकी लाशें गिरा सकता है, मगर ये चुप है तो बस मुझे इंसाफ दिलाने के लिए, समझे? और तू कमीने, तू मेरी इज्जत की फिक्र कर रहा है जिसे उतारने के लिए कल तू मेले में आया था। अरे अगर कल ये आदमी ना होता तो तू मुझे नोच कर खा चुका होता। और तुम तो मेरे होने वाले पति थे, मुझसे जीवन भर का नाता जोड़ना चाहते थे, मगर शायद तुम नहीं जानते कि पति पत्नी के रिश्ते की बुनियाद क्या होती है। वो होता है विश्वास, भरोसा। और जो एक रात के लिए अपने होने वाली पत्नी पर भरोसा नहीं कर सकता, वो जीवन भर उसका साथ क्या निभाएगा? और अभी अभी तूने कहा था ना कि तुम मुझ जैसी को रखेल तक नहीं बनाएगा, तो आज मैं कहती हूँ पूरे समाज के सामने कि तू मेरा दूल्हा तो क्या, किसी का दलाल बनने के लायक भी नहीं है। ये ले अपने कंगन और दफा हो जाए यहाँ से। मेरे लिए तो बाबूजी माँ भी आप हैं और बाप भी। आप ही की गोद में पली बड़ी हूँ, आप ही के संस्कार हैं मुझ में। आपकी बेटी कटकर मर सकती है, मगर ऐसी घिनौनी हरकत नहीं कर सकती जिससे आपको अपना सर शर्म से झुकाना पड़े। नहीं झुकने देगी बाबूजी, आपका सर दुनिया के सामने नहीं झुकने देगी आपकी सरस्वती, नहीं झुकने देगी। मुझसे ब्याह करोगे?
अच्छा भाई साहब नमस्ते।
नमस्ते। अरे बेटी खड़े खड़े मुंह क्या देख रही है, जल्दी से पैर छू ले, तेरे तो भाग्य खुल गए।
जीती रहो बेटी।
आपने अपने बेटे राजू के साथ मेरी अनपढ़ गंवार बेटी का रिश्ता जोड़कर मुझे गरीब पर बहुत बड़ा एहसान किया है। मेरी बेटी आपके घर में बहू रानी नहीं बल्कि नौकरानी बनकर रहेगी। हाँ,
तो फिर आती पूरन माशी को कोई अच्छा सा मुहूर्त देखकर शादी कर देंगे।
जैसे आपकी इच्छा। नमस्ते।
अरे एक बात मेरी समझ में नहीं आई बहना कि राजू का रिश्ता इस फटीचर के यहाँ क्यों जोड़ दिया? अरे कोई बड़ी आसामी ढूंढती तो जितना चाहे उतना ढेर सारा दहेज निकलवा लेते उससे।
बेवकूफों जैसी बात मत करो भैया। राजू की माँ का वसीयतनामा याद है ना, जिसमें साफ साफ लिखा है कि अगर राजू चाहे भी तो ये जमीन जायदाद किसी और के नाम नहीं कर सकता जब तक उसकी बीवी की रजामंदी ना हो।
समझ गया बहना, समझ गया। तुम ये अनपढ़ गंवार बहू सिर्फ इसलिए ला रही हो ताकि जहां जहां चाहो अंगूठा लगवा लो राजू की तरह और सारी जमीन जायदाद अपने नाम कर लो। वाह बहना वाह।
माजी माजी, राजू भैया आ गए।
अच्छा राजू, राजू बेटा, कहाँ रह गया था कल रात को?
हाँ माँ।
तेरी फिक्र में तो मेरा खून सूखा जा रहा था।
माँ मैं एक तूफान में फंस गया था।
खैर कोई बात नहीं, आ बैठ। आज मैं तुझे एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने वाली हूँ, सुनकर तो फूला नहीं समाएगा।
माँ मैं भी तुम्हें एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ।
कौन सी खुशखबरी?
सरस्वती, सरस्वती, ये मेरी माँ है।
ये
ये तेरी बहू है माँ। माँ, वो हालात ही कुछ ऐसे थे, हमें शादी करनी पड़ी।
अपनी माँ से आशीर्वाद नहीं लेगा?
माँ,
जीते रहो।
माँ, तू इस शादी से खुश है ना?
अपने बेटे का घर बस जाए और माँ खुश ना हो, तेरी खुशी में ही मेरी खुशी है बेटा।
सच माँ? देखा सरू, मेरी माँ कितनी अच्छी है। मैंने तुमसे कहा था ना कि वो हमसे नाराज नहीं होगी। बस माँ, तू खुश है तो मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए।
बहना, हम बर्बाद हो गए, सत्यानाश हो गया, हमारे सपनों पर पानी फिर गया। और जिस तरह से तुम उस लड़की का बखान कर रही हो, उससे तो मुझे लगता है कि हमें बहुत जल्द बोरिया बिस्तरा बांधकर हरिद्वार चले जाना पड़ेगा।
कुछ करो बहना, कुछ करो। अरे बहना कुछ बोले भी नहीं चली गई।
महाभारत के 33वें एपिसोड में शकुनी भी इसी तरह मुस्कुरा कर चला गया था, लेकिन 34वें एपिसोड में द्रौपदी का चीरहरण हो गया था। घबराओ मत मैनावती, बहना इस तरह से जरूर कोई अच्छा गुल खिलाएगी।
वाकई चांद का टुकड़ा है मेरी बहू। मुझे अपने राजू की पसंद पर नाज है। अगर मैं चाहती भी तो इतनी सुंदर और सुशील बहू अपने बेटे के लिए नहीं ला सकती थी। बैठो बहू, ये लो बहू, ये कंगन मैंने राजू की बहू के लिए बनवाए थे। लाओ, तुम्हें अपने हाथों से पहना दूं।
क्या बात है माँ जी, आपकी आंखों में आंसू?
कभी कभी भगवान खुशियों के साथ गम भी दे देता है।
मैं कुछ समझी नहीं माँ जी।
मैं तुझे कैसे समझाऊं, क्योंकि जो मैं कहना चाहती हूँ उसका ताल्लुक राजू की जिंदगी और मौत से है।
ये आप क्या कह रही हैं?
एक बात जो मैंने अपने सीने में दफन करके रखी थी, आज मजबूरन तुमसे कहनी पड़ रही है। ये देखो, ये राजू की कुंडली है। जानती हो इसमें क्या लिखा है?
क्या लिखा है?
इसमें साफ लिखा है कि अगर 25 साल की उम्र के पहले राजू शादी कर ले और उसकी पत्नी गर्भवती हो जाए तो होने वाली संतान अपने पिता की जिंदगी के लिए खतरा बन सकती है। इसीलिए तो मैंने आज तक राजू की शादी नहीं कराई, क्योंकि उसके 25 साल पूरे होने में अभी कुछ वक्त बाकी है।
माँ जी, आप भी ऐसी बातों में।
मैं जानती थी कि तुम यही कहोगी कि ऐसी दकियानुसी बातों में तुम विश्वास नहीं करती, लेकिन मैं क्या करूं? मैं एक माँ हूं ना, और माँ होने के नाते मैं अपने राजू की जिंदगी की भीख मांगती हूँ। भगवान के लिए बहू, ऐसा अनर्थ मत होने देना, मत होने देना।
माँ जी,
बस बहू, कुछ ही दिनों की तो बात है, मेरा कहा मान लो, मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ।
ये क्या कर रही हैं आप? ठीक है, जैसा आप चाहती हैं वैसा ही होगा।
जीती रहो बेटी, जीती रहो। देखो बहू, मेरे राजू को इस बात का कभी पता नहीं चलना चाहिए।
सुरू, तुम्हारे प्यार ने मेरी जिंदगी को एक नई रोशनी दी है। हम अपनी जिंदगी की पहली रात इन रोशन सितारों में शुरू करेंगे, जिससे तुम्हारे दामन में खुशियां ही खुशियां होंगी। अंधेरे के लिए मैंने कोई जगह नहीं छोड़ी सुरू, कोई जगह नहीं।
नहीं राजू,
क्यों नहीं?
क्योंकि मैं ना कह रही हूँ।
आज तुम्हारा राजू ना नहीं सुनेगा। मेरे पास आ जाओ।
मैं ना कह रही हूँ और तुम सुन नहीं रहे हो। दूर रहो मुझसे, हाथ मत लगाओ मुझे।
ये तुम क्या कह रही हो सुरू? कोई भूल हो गई मुझसे? कोई गलती हो गई मुझसे? बताओ ना सुरू।
राजू, मुझे अकेला छोड़ दो बस।
तुम्हें अकेला छोड़ दूं, वो भी आज की रात? आखिर क्यों सुरू?
तुम्हारी इस क्यों का जवाब मेरे पास नहीं है। अगर तुम नहीं जाना चाहते तो मैं चली जाऊंगी।
नहीं सुरू, तुम्हें इस कमरे से जाने की जरूरत नहीं है, मैं खुद ही चला जाता हूं। मैं नहीं जानता तुम्हारे मन में क्या है सुरू, किस बात की सजा दे रही हो मुझे, लेकिन मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूं कि अपने पति होने का हक जताने मैं तुम्हारे पास कभी नहीं आऊंगा, कभी नहीं आऊंगा सुरू।
वाह बहना वाह, तुम्हारे आगे तो तोता राम भी सर झुकाता है। क्या राजनीति खेली है, तुम किसी नेता से कम नहीं बहना, तुम्हें तो दिल्ली में होना चाहिए, दिल्ली में। राजू की मौत का झूठा डर दिखाकर तुमने उसे ऐसा फांसा है, ऐसा फांसा है कि तुम्हारे कहने में आकर वो खुद ही अपनी सुहाग की सेज में आग लगा बैठी। अब इस आग में घी डालती जाओ बहना, और ऐसा चक्कर चलाओ कि 4 दिन के अंदर ये लड़की घर छोड़कर भाग जाए। <laughs> अपना काम तो हो गया, अब चलो चलकर चैन की नींद सोते हैं।
वाह, क्या सास हो तुम। अभी तक बहू के हाथ की मेहंदी नहीं छूटी और तुमने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। लेकिन एक बात याद रखना, तुम्हारे घर में जितना भी घी है आग में डालते जाना। मैंने भी तुम लोगों का तेल नहीं निकाल दिया तो मैं भी अपने बाप की बेटी नहीं।
क्या बात है, आज बहुत प्यार बरस रहा है।
आज मौसम ही कुछ ऐसा है।
क्या कर रहे हो? दिमाग तो ठीक है तुम्हारा?
दिमाग तो ठीक है मेरा मैनू, लेकिन मैं चाहता हूं कि हमारे आंगन में भी कोई फूल खिले।
इतने सारे फूल खिले हैं यहाँ, और कितने चाहिए तुम्हें?
मैं इन फूलों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो उन फूलों की बात कर रहा हूँ जो तुम्हारे आंगन में खिलेंगे।
तो जवानी में तो तुमसे कोई फूल खिला नहीं, अब इस उम्र में क्या खिलाओगे?
जब देखो हंसती रहती है, मटकती रहती है।
मटक नहीं रही हूँ, बाजार गई थी सब्जी लाने।
जा जाकर मेरे लिए खाना बनाओ।
जाती हूँ।
मैनावती दे दे मुझे, दे दे।
ले। ये लो, तुमने सब्जी मंगवाई थी ना, ये लौकी, ये गोभी, ये। अरे मैं तुमसे बात कर रही हूँ, सुन रहे हो कि नहीं?
हाँ हाँ सुन रहा हूँ। बको क्या बकना है?
अरे मेरे पांडू जी, आज बहुत उखड़े हुए लग रहे हो।
उखड़ू नहीं तो क्या करूं? तुझे मालूम है चंपा, कल तो राजू भैया की सुहाग रात थी, फिर भी रात भर घर के पिछवाड़े में सो रहे थे।
क्या बात कर रहे हो तुम?
हाँ सच कह रहा हूँ। अपने राजू भाई की तकदीर ही खराब है। माँ तो डायन मिली थी, बीवी मिली वो भी वैसी।
लो आ गई महारानी।
पांडु, क्या बना रहे हो?
दिखाई नहीं देता? लौकी की सब्जी बना रहा हूँ।
लाओ मैं बनाती हूँ।
लो बना लो।
तुम मुझसे इस तरह से क्यों बात कर रहे हो?
जिस औरत के दिल में अपने पति के लिए इज्जत नहीं, उसके लिए हमारे दिल में भी कोई इज्जत नहीं।
लेकिन मैंने किया क्या है?
क्या किया? कल राजू भाई की सुहाग रात थी, फिर भी वो घर के पिछवाड़े में अकेले सो रहे थे। क्यों? जवाब दो। अरे आप उसे अपने लायक नहीं समझती थी तो ये शादी क्यों की?
कौन कहता है कि मैं उन्हें अपने लायक नहीं समझती? सच तो यह है कि मैं ही उनके लायक नहीं हूँ।
तो फिर जो सुना था वो सब?
वो सब झूठ था। तुम नहीं जानते, इस घर के बुजुर्ग अपने स्वार्थ के लिए मुझे और राजू को अलग कर देना चाहते हैं, तोड़ देना चाहते हैं हमारी शादी। मगर मैं उनकी आरज़ू कभी पूरी नहीं होने दूंगी। जरा सोचो, जिसने मेरे मान सम्मान की रक्षा की, पिताजी को समाज के सामने जलील होने से बचाया, क्या उसका सम्मान मैं नहीं करूंगी? तुम नहीं जानते पांडु, मेरे दिल में उनके लिए कितनी जगह है।
मुझे माफ कर दो भाभी, मैंने आपको गलत समझा। अपने जूते निकालकर मेरे सर पे मार दीजिए।
अरे ये क्या कर रहे हो?
अरे ओ पांडु, खाना लेकर आ, भूख के मारे जान निकली जा रही है।
मर जाओ, आता हूं। पेट है कि पेटारा, इतना खाते फिर भी पेट नहीं भरता। चंपा एक काम कर, पहले बाबूजी को खाना खिलाओ, बाद में इन भुक्कड़ों को दाना डालेंगे।
ठीक है। ये क्या है? बाबूजी के लिए ये खाना जाता है?
क्या करूं भाभी, अपनी भी जान जलती है, लेकिन उस चांडाल चौकड़ी हमें।
उनकी परवाह तुम मत करो। आज से बाबूजी के लिए खाना मैं लेकर जाऊंगी। बाबूजी।
बहू तुम?
हाँ बाबूजी, घर के सब लोग खाना खाएं और घर का मालिक ही भूखा रहे, अच्छा नहीं लगता। चलिए, आज मैं आपको अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी। बैठिए। बाबूजी, आप रो रहे हैं।
20 साल से मैं इसी प्यार और सहानुभूति के लिए तरस गया था। इसी प्यार के निवाले का भूखा था मैं।
एक बात पूछूं बाबूजी, इस घर में इतने सालों से अन्याय क्यों हो रहा है? कोई इसे रोकता क्यों नहीं?
अकेले मैंने इसे रोकने की कोशिश की थी, लेकिन उसके जवाब में मेरी पत्नी ने अपने भाई के साथ मिलकर मुझे पागल करार दिलवा दिया, मुझे इस नरक में मर जाने के लिए छोड़ दिया। मैं राजू के लिए एक माँ लाना चाहता था, लेकिन आ गई एक नागिन। उसने मेरे राजू को पढ़ने लिखने नहीं दिया, एक गवार बनाए रखा ताकि वो उसका फायदा उठा सके। मेरा राजू उस नागिन को देवी समझता है, उसकी पूजा करता है। इससे पहले कि वो नागिन उसे डस ले, मेरे राजू को बचा लो बहू, मेरे राजू को बचा लो।
अरे गौरी रानी, जरा ध्यान से काम करो, ध्यान से काम करो।
बाबूजी ये कहाँ रखूं?
अरे मेरे सर पे रख दे। ये देखो, ये देखो, अगर इस साल की फसल ठीक नहीं हुई तो मैं।
अरे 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 ये क्या कर रहे हैं आप?
अरे गधे के बच्चे, सर पे रखने का बोला था, वहां जाके रख।
अरे आप ही ने तो कहा था रखने को।
चल चल भाग।
अरे
अरे
क्या बात है राजू भैया, आज बहुत उखड़े उखड़े से लग रहे हो। लगते हैं रात भर सोए नहीं।
चलो तुम लोग बकबक बंद करो और अपना अपना काम करो।
काम ही तो कर रही हैं। हाय दैया, राजू भैया आ गई तुम्हारी दुल्हनिया। राजू भैया, क्या जादू कर दिया एक ही रात में जो बहू रानी दिन में भी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ती।
तुम यहाँ क्यों आई हो?
मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
तुम्हें जो कुछ भी कहना वहां झोपड़ी में चलकर कहो। चलो।
झोपड़ी में लेके जा रहे हैं? देखिए, मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि
मैं जानता हूँ तुम क्या कहना चाहती हो। यही कहना चाहती हो ना कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ।
मेरी बात तो सुनो।
सुन चुका हूँ, वही जो तुमने मेले में कहा था कि अगर मेरी शादी होगी तो किसी राजकुमार से, मुझ जैसे लंगूर से नहीं।
अरे लेकिन
सुरु, मैं तुम्हारा पति हूँ, लेकिन मैंने तुम पर अपना हक जताने की कोशिश की।
क्यों नहीं की?
अरे ये क्या कर रही हो? शादी तो दो आत्माओं का मिलन होता है।
तो आज ही मिलन हो जाने दो ना।
तुम क्या समझती हो तुम्हारी इन हरकतों से मैं पिघल जाऊंगा? अरे मैं मर जाऊंगा, लेकिन तुम्हें अपने करीब नहीं आने दूंगा,
मान जाओ ना मेरे राजा।
कभी नहीं।
देखो जी, मुझे मेनका बनने पर मजबूर मत करो।
देखो जी, मैं विश्वामित्र नहीं हूं जो तुम्हारी इन हरकतों से पिघल जाऊंगा।
अच्छा, ये बात है।
हाँ, यही बात है। तुम क्या समझती हो तुम्हारी ये सब कुछ करने से मुझे कुछ हो जाएगा?
कुछ हो रहा है?
नहीं
कुछ हो रहा है?
नहीं।
हाँ, कुछ हो रहा है,
हाँ हो रहा है, हाँ,
हो रहा है,
हो रहा है,
हो रहा है।
हाँ हो रहा है, हाँ।
गौरी, ए गौरी, मैं चली घर।
क्या है? क्यों?
मुझे उनकी याद आ रही है।
अरे सुन तो।
डोर नाजुक थी छूते ही टूट गई, छूट के ऐसे गजरे से बिखरी कली। सैया जी से छुप के हुई क्या तेरी बात बता दे बेलिया। सैया जी से छुप के हुई क्या तेरी बात बता दे बेलिया। तेरे होठों पे दांतों के हैं क्यों निशान, यूं लगे ना खून तुझको कैसे कहाँ।
रास्ते में मुझे एक तोता मिला, देखते ही उसे मेरा मन था खिला। प्यारी तोती को मैं सहलाने गई, प्यारी तोती को मैं सहलाने गई, चोंच होठों पे वो मार के उड़ गया। सैया जी से छुप के हुई क्या तेरी बात बता दे बेलिया। सैया जी से छुप के हुई क्या तेरी बात बता दे बेलिया। पूछती है तेरी काली उलझी लटें, तेरी चोली में कैसे पड़ी सिलवटें। बताना बताना। दर्द दिल में उठा कोई अजनबी, बेकरारी बढ़ी मैं तड़पने लगी। पीड़ा मुझसे सही ना गई जब सखी, अपने हाथों से दिल को दबाने लगी। ओए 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 ओए। कुछ समझ में ना आए है क्या माजरा, तूने पहना है क्यों उल्टा ये घाघरा। बताना बताना।
आओ आओ यहाँ सब बताऊंगा मैं, आओ आओ यहाँ सब बताऊंगा मैं, भेद तुमसे न कोई छुपाऊंगा मैं ना तोता से छुप के जो कहती है, जो दिया बाती के साथ करता है, धरती जो आसमां को सुनाती है, भंवरा कलियों से जो बात करता है, हमने भी तो की वही बात। सुन ले बेलिया, सुन ले बेलिया।
माँ, माँ, देख माँ, रमेश शहर से डॉक्टरी पास करके कितनी सारी डिग्रियां लेकर आया है।
क्या है बेटा? अच्छा, जीते रहो।
माँ, अब तो तेरा सपना पूरा हो गया ना माँ, तू खुश है ना माँ?
हाँ बेटा, बहुत खुश हूँ कि हमारा रमेश डॉक्टर बन गया।
माँ, अब रमेश पढ़ लिख तो गया, अब जल्दी से एक अच्छी लड़की ढूंढकर इसकी शादी कर दो।
क्यों रमेश, हम कोई लड़की ढूंढे या तेरी निगाह में कोई है? हाँ,
हाँ वो
अरे वो क्या करता है पता ना, वो लड़की कौन है, उसका घराना कैसा है, वो करती क्या है, उसका नाम क्या है?
भैया उसका नाम कुनिका है, बहुत बड़े घर की लड़की है, लेकिन एक छोटी सी समस्या है।
समस्या? कैसी समस्या?
भैया वो नए ख्यालात की लड़की है, वो चाहती है कि हमारी शादी पुराने रीति रिवाज से नहीं बल्कि कोर्ट में हो।
अरे शादी कोर्ट में हो या कचहरी में हो, हमें तो बहू से मतलब है, क्यों माँ?
राजू ठीक कहता है बेटा।
देख माँ की मंजूरी भी मिल गई, बस अब तू घर में बहू लाने की तैयारी कर।
आइए आइए।
ये क्या शोर शराबा लगा रखा है?
ये शोर शराबा नहीं है, ये आपके आने की खुशी में पटाखे चलाए जा रहे हैं।
Shut up, you bloody servant!
अरे रमेश, रमेश, रमेश तू बहू को लेकर आ गया। अरे अरे चंपा, चंपा जल्दी से आरती लेकर आ।
नहीं नहीं नहीं, इन सब चीजों की जरूरत नहीं है। ये सब पुरानी रस्में हैं, मुझे इनमें विश्वास नहीं है। मुझे तो अंदर जाके ठंडे पानी से नहाना है। चलो डार्लिंग, अंदर चलते हैं।
हाँ हाँ बहू, चलो आओ।
क्या है ना कि नए ख्यालात की लड़की है।
हाँ। हे भगवान, इतना लंबा सफर, मेरा तो अंग अंग टूट रहा है।
थक गई हो तो पैर दबा दूं darling?
If you don't mind.
Of course not.
Ramesh भैया चाय। मैंने कुछ नहीं देखा, कुछ नहीं देखा, कुछ नहीं देखा। क्या जमाना आ गया। 40 साल हो गए इस देश को आजाद हो गए, फिर भी आज तक हमारे देश के पति चोरों के गुलाम बने हुए। सच है ना रमेश भैया?
तू बकवास बंद करो, चाय पिला।
ये लो, वही करने जा रहा था, आप पी लीजिए। क्या हुआ मेम साहब?
क्या हुआ
क्या हुआ?
कितनी वाहियात चाय बनाई है।
क्या बात कर रही है मेम साहब, मेरे हाथ की बनाई हुई चाय पीने के लिए गांव-गांव से लोग आते, आप उसे वाहियात कहती है। मेरे ख्याल से आपका मुंह का स्वाद बिगड़ गया है। आपके पति डॉक्टर है ना? उनसे जरा चेकअप करवा लीजिए।
Bloody servant!
आपको बुला रही है।
जी।
मैं तुझसे कह रही हूँ, दो कौड़ी के नौकर, तुझसे।
देखो मेम साहब, मेरा नाम नौकर नहीं, मेरा नाम है पांडव धोंडो भिकाजी राव।
जबान लड़ाता है गधा कहीं का।
क्या जमाना आ गया है, खुद लात मारते हो और मुझे गधा कहते हो।
रमेश, पांडु, ये सब क्या है?
देखो ना भाभी, ये नौकर मत।
मेरा नाम नौकर नहीं, मेरा नाम सही है।
पांडु। अपने मालिक से इस तरह बात नहीं करते, जाओ अपना काम करो। कुनिका, तुम बाबूजी से आशीर्वाद लेकर आई?
ना बाबा ना, उस पागल के कमरे में कौन जाएगा? क्या पता कहीं सर फोड़ दे या गला दबा दे तो।
कुनिका, अपने ससुर के बारे में ऐसे बात करते हो, तुम्हें शर्म नहीं आई?
इसमें शर्म की क्या बात है? सारी दुनिया जानती है वो पागल है। He is a bloody mad man.
तुम्हें पता है तुम क्या कह रही हो?
भाभी, ये जो कह रही है ठीक ही तो कह रही है ना।
रमेश,
बड़ी आई थी दादी माँ बनने।
आइए ना बाबूजी, आइए ना। आप रुक क्यों गए?
तुम नहीं जानती वो लोग।
कुछ नहीं होगा, आप आइए तो। चलिए।
मेरे अपनों ने मुझे उस नरक में मरने के लिए छोड़ दिया था। तुमने एक पराई होकर भी मुझे इस नरक से मुक्ति दिला दी। जीती रहो बेटी, जीती रहो।
चलिए बाबूजी, मंदिर चलते हैं।
भाभी, ये क्या कर रही हो? आपका दिमाग तो ठीक है? इस पागल को घर में खुला छोड़ देना उतना ही खतरनाक है जितना एक जंगली जानवर को।
हाँ भैया, इस घर में भेड़िए तो खुलेआम घूमते हैं और गाय को बांध के रखा जाता है।
Shut up!
Shut up you! Damn full बकरी मैं करती है। <laughs> देखो मेम साहब, अंग्रेजी में गाली देना हमें भी आता है, लेकिन हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है और इस देश में बहू अपने सास ससुर के सामने सर पर पल्लू डाल के रहती है, तुम्हारी तरह नहीं नंगी पुंगी घूमती। ये लो मेरा गमछा और ढक लो अपने आप को।
You bloody servant!
आपको बुला रही है।
You?
चलिए बाबूजी।
तुम इन्हें लेके नहीं जा सकती।
ये नाजुक शहरी कलाइयां संभाल के रख। इन्हें जुल्फे संवारने के अलावा कोई और तकलीफ दी तो तोड़ के तेरे पति के हाथ में दे दूंगी, समझी? चलिए बाबूजी।
इसलिए मैं बोल रहा था पंगा मत लो, पंगा मत लो, उल्टे जूते पड़ गए ना।
Shut up, you servant!
Yes madam.
भगो।
You.
तुमने इन्हें कमरे से बाहर निकालकर सही नहीं किया।
सही क्या है गलत क्या है ये मैं अच्छी तरह जानती हूँ, लेकिन शायद आप नहीं जानती।
अब सही क्या है गलत क्या है ये मुझे तुमसे सीखना पड़ेगा।
हाँ, जब अपने लालच के लिए घर के बुजुर्ग सही और गलत का फर्क भूल जाते हैं, तब छोटों का फर्ज बनता है कि उन्हें सही रास्ता दिखाएं।
बहू
चिल्लाओ मत। अरे पति तो परमेश्वर होता है, लेकिन आपने अपने परमेश्वर के साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया है। आप लोग तो इंसान कहलाने के लायक भी नहीं हैं।
ओह, हम इंसान नहीं जानवर है। ये सुनने से पहले मेरे कान क्यों नहीं फट जाते?
शुक्र करो बहू, आज जो तुमने मेरे लिए कहा वो मेरे बेटे राजू ने नहीं सुना।
मैं तो यही चाहती हूँ कि वो आज जान ले कि उनकी माँ कितनी लालची और खुदगर्ज औरत है।
एक शब्द भी तुमने मेरी मां के बारे में और कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
राजू, तुम नहीं जानते तुम्हारी माँ कैसी औरत है। उसने तुम्हें पढ़ने लिखने नहीं दिया, गंवार बनाए रखा ताकि वो तुम्हारा फायदा उठा सके। तुम्हारी माँ को तुमसे कोई लगाव नहीं है, कोई प्यार नहीं है। उन्हें सिर्फ तुम्हारी दौलत से प्यार है राजू, सिर्फ तुम्हारी दौलत से। जिस माँ की तुम पूजा करते हो वो देवी नहीं, एक डायन है, डायन।
क्या बोला तूने? आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, जान से मार डालूंगा। तूने मेरी माँ को डायन बोला? हाँ? तूने मेरी माँ को डायन बोला?
राजू, छोड़ दे इसे, मैं कहती हूँ छोड़ दे, तुझे मेरी कसम है, छोड़ दे।
मेरी माँ को? अच्छा माँ, इसने तुझे डायन। देखा, देखा मेरी माँ का बड़प्पन, जिसे तुमने इतना बुरा भला कहा, उसी ने आज तुझे बचा लिया, वरना आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ता। मगर मेरी एक बात याद रखना सुरू, अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो इसी वक्त मेरी माँ के पैर छूकर उसे माफी मांगनी होगी, वरना तुम्हारे लिए इस घर में कोई जगह नहीं।
मैं भी ऐसे घर में नहीं रहना चाहती जहां सच बोलने की सजा ये मिलती है।
वाह वाह, क्या औरत है बहना, देखी इसकी अकड़, इसने तो अपने पति का भी लिहाज नहीं किया। धन्य है भारतीय नारी, धन्य है। ले ले।
जब से मैं इस घर में आई हूं, यहाँ सिर्फ मेरा राज चलता है, जिसे आज तक कोई नहीं बदल सका। फिर तू क्या चीज है? इसीलिए मेरी एक सलाह याद रखना कि इस घर में खाना खाने के सिवाय कभी मुंह मत खोलना, वरना तेरी जिंदगी नर्क से भी ज्यादा बदतर करके रख दूंगी।
मैं भी अपने सुहाग की कसम खाती हूँ कि इस घर में हो रहे अन्याय को खत्म किए बिना चैन से नहीं बैठूंगी।
राजू, मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है, मुझे माफ कर दो।
माफी तो मुझे मांगनी चाहिए सुरु। जानवरों जैसा सलूक किया मैंने तुम्हारे साथ, लेकिन मैं क्या करूं, जब भी कोई मेरी मां के बारे में ऐसी वैसी बात करता है तो मैं अपने आपे से बाहर हो जाता हूं। सुरु, जो भी तुम्हें भला बुरा कहना मुझसे कह लो, लेकिन मेरी मां के बारे में कभी कुछ मत कहना। मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूं।
ये क्या हो गया?
तुम पर हाथ उठाने की सजा दी है।
राजू, मुझे माफ कर दो राजू, मैं नहीं जानती थी तुम मुझसे इतना प्यार करते हो। मैं तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी।
सजनी सजनी तू मेरी मैं तेरा, दुनिया से क्या लेना, तू मेरी मैं तेरा, दुनिया से क्या लेना, अब तो मुझे है तुझे हर सुख देना।
मैं तेरी तू मेरा, दुनिया से क्या लेना, मैं तेरी तू मेरा।
मैं भी दीवानी सारी कसमें निभाऊंगा, अब ना कभी भी तुझे दुख पहुंचाऊंगा।
दुनिया से क्या लेना, मैं तेरी तू मेरा, दुनिया से क्या लेना, मैं तेरी तू मेरा।
सुख में भी दुख में भी साथ नहीं छोड़ूंगा। सुख में भी दुख में भी साथ नहीं छोड़ूंगा। अब तो कभी मैं तेरा हाथ नहीं छोड़ूंगा।
मेरी किस्मत थी जो मैंने तुझे पाया है, मुझको तो तेरे लिए रब ने बनाया है।
दिल में है तू, जान में है तू, तेरे बिना अब जाना कहाँ। दुनिया से क्या लेना, तू मेरी मैं तेरा, दुनिया से क्या लेना।
मैं तेरी तू मेरा, दुनिया से क्या लेना, मैं तेरी तू मेरा।
अरे टांग तो पहले से ही टूटी हुई थी, अब कमर भी टूट जाएगी। लो जी, तुम्हारा माल तो लद गया, अब मेरे पैसे निकालो।
तोताराम जी, ये 2 लाख। जयराम जी की, जयराम
जयराम जी की दौलत राम, 2 लाख रुपया, 2 लाख।
बंद कर दो। तोताराम जी 2 लाख रुपए हिसाब में लिख दूं?
अरे बेवकूफ, वही खाते में लिख दे कि गोदाम में आग लग जाने से 2 लाख रुपए का नुकसान हो गया था।
लेकिन तोताराम जी,
मुझे पता तू बोलेगा कि पिछले महीने खेत में आग लग गई थी, उससे पिछले महीने पानी के कुएं में आग लग जाने से सारे पंप जल गए थे।
मगर इस महीने में भी आग।
अरे अरे मैनावती, जल्दी डाल गत्ते में ये सारे पैसे, जल्दी डाल, कोई देख।
रामलाल, बाल को ठीक से पानी दिया करो, देखो सूख रही है।
पांडु, मेरा पति दिन रात खटता है और तुम लोगों को जरा भी फिक्र नहीं। कितना नुकसान हो गया है, नालायक कहीं का।
सुनो, ये क्या कर रही हो तुम? पांडु हमारा पुराना नौकर है और तुम उस पर हाथ उठा रही हो।
तो पूछो अपने पुराने नौकर से कि खेत में, गोदाम में, कुएं में आग कैसे लग गई।
आग लग गई? अरे पिछले 2 सालों में खेत गोदाम तो दूर, पूरे गांव में कहीं आग नहीं लगी। सुरू,
ये मैं नहीं कह रही, ये बही खाता कह रहा है। इसमें लिखा है कि आग लग जाने से लाखों रुपए का नुकसान हुआ है।
लाखों रुपए का नुकसान हुआ? ये बही खाता कौन लिखता है?
मुनीम जी।
अरे मुनीम जी, ये हफ्ता मेरा कैसा निकलने वाला है, जरा पढ़कर सुनाइए।
आपके राहु की अमंगल दशा अब शुरू होने ही वाली है।
मुनीम जी।
जी जी मालिक।
इस बही खाते में क्या लिखा है जरा पढ़िए तो।
जी वो अनाज गोदाम।
अरे इधर उधर क्या देख रहे हो? जो लिखा है उसे ठीक ठीक पढ़ते क्यों नहीं? पढ़िए जल्दी।
जी वो अनाज के गोदाम में आग लगने से 2 लाख रुपए का नुकसान हो गया है।
अरे लगता है तेरे चश्मे का नंबर बढ़ गया है। यहाँ तो लिखा है कि बिक्री से 2 लाख रुपए का मुनाफा हुआ है और तू नुकसान करवा रहा है, नमक हराम कहीं का।
मामा जी, ज्यादा होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं है। मेरी बीवी पढ़ी लिखी है, उसने मुझे सब कुछ बता दिया है। मुनीम जी, साफ साफ बताइए, क्या गोदाम में आग लगी थी?
जी वो मैं तो, मुझे तो।
तुम ऐसे नहीं बताओगे। पांडु, मेरा चाबुक कहाँ है?
आज के इस मामले में चाबुक का कोई काम नहीं। ये देखो बंदूक, इसमें असली गोलियां भरी हुई है। गोली अंदर, सच बाहर। मार दो।
अब बोलिए मुनीम जी, सच क्या है? आपने झूठा बही खाता लिख लिख कर कितने रुपए का गबन किया है?
मालिक, मैंने कोई गबन नहीं किया, ये सब तोता राम जी ने किया है।
मामा जी, मामा जी,
अरे मुझे छोड़ दो, छोड़ दो, मुझे छोड़, मुझे छोड़ दो।
भागने की कोशिश मत करना मामा जी, वरना पागल कुत्ते की तरह गोली मार दूंगा।
मैं तेरा इकलौता मामा हूँ, मुझे मत मार, मुझे मत मार रे।
नाटक बंद करो मामा जी, और ये बताओ कि चुराए हुए रुपए तुमने कहां रखे हैं?
ये सब क्या हो रहा है?
अरे बहना, मुझे बचा लो बहना, मेरी छोटी सी भूल की इतनी बड़ी सजा दी जा रही है।
माँ, तुम्हारा भाई समझकर सारे हिसाब किताब की जिम्मेदारी मैंने इन्हें दी और इन्होंने जिस थाली में खाया उसी में छेद किया और लाखों रुपए का घोटाला किया।
मैं सुबह का भूला शाम को वापस घर आ गया हूँ, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो,
उठो भैया, जाने दे बेटा, जो हो गया सो हो गया, इसे माफ कर दे।
माफ कर दे।
ठीक है माँ, तुम कहती तो मैं माफ कर देता हूँ।
कैसी बातें कर रहे हैं आप? इन्होंने अगर सिर्फ आपको धोखा दिया होता तो बात अलग थी, लेकिन आपकी देवी जैसी माँ को धोखा दिया है, इन्हें कैसे माफ किया जा सकता है?
बिल्कुल सही माँ, तुम बिल्कुल भोली हो, इसलिए सभी तुम्हें धोखा देते हैं। इस जैसे आदमी को तो माफ करना ही नहीं चाहिए। सच सच बताइए मामा जी, चुराए हुए रुपए तुमने कहाँ रखे? नहीं तो मैं
गोली मत चलाना। अरे मेरे कमरे में सांप आ गया, सांप आ गया। गत्ता नहीं दूंगा, गत्ता मेरा है, मैं गत्ता नहीं दूंगा, मैं गत्ता नहीं लेने दूंगा, नहीं लेने दूंगा, नहीं लेने दूंगा मैं।
मैं गत्ता नहीं दूंगा, अंदर सांप घुसा हुआ है।
ये क्या शोर मचा हुआ है?
इस बिस्तर में सांप घुसा है बेटा।
अरे ये तो बड़बड़ा रहा है, पागल है, रस्सी को भी सांप समझता है।
अगर इस बिस्तर से सांप नहीं निकला ना तो बेशक आज ही मुझे पागल खाने भेज देना।
अरे इस पागल को बड़बड़ाने दे, तू मेरी बात सुन।
पांडु, तू बिस्तर बाहर ले आ।
अरे बिस्तरा, अरे मेरा बिस्तरा, अरे मेरा बिस्तरा, पीछे जाओ, हाथ नहीं लगाने दूंगा, हट जाओ, पीछे हट जाओ।
बोला ना, अरे नहीं छोड़ेगा, अरे अरे सांप घुस जाएगा। अरे मेरी बात सुनो, अरे उठा।
अरे राजू बेटा, मैं मानता हूँ मेरे बिस्तर में सांप है, लेकिन वो मेरा पालतू सांप है, मेरा प्यारा प्यारा पालतू सांप, जिसे मैंने 15 साल से बिस्तर में पाल के रखा है, मेरे बच्चे की तरह।
बिस्तर से उठिए, उठिए।
क्या मेरी बात का भरोसा नहीं? तुमने मेरा अपमान किया है, मेरे नाग देवता का अपमान किया है। अब मैं इस घर में एक मिनट नहीं रह सकता। मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ अपने नाग देवता को साथ लेकर इस दुनिया से दूर, बहुत दूर। चल मैनावती, जहाँ नहीं चैना वहां नहीं रहना।
ठहरो मामा जी, ठहरो। पांडु इधर आओ और ये बिस्तर ले लो।
अरे मैं बिस्तर नहीं दूंगा, चाहे जो कर लो, नहीं खोलने दूंगा, नहीं खोलने दूंगा, जो मर्जी कर लो।
छोड़ दे इसे, वरना मैं तुम्हारी खोपड़ी खोल दूंगा।
अरे मेरा सांप, अरे मेरा सांप, बंदूक दिखा कर डराता है।
आप इतनी नीच हरकत कर सकते हैं, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। आपको तो जिंदा भट्टी में भी झोंका जाए तो भी बुरा नहीं होगा। और सुन मामे, आज से तुम मालिक नहीं बल्कि नौकर हो, और जो हमारे खेतों में 30-40 आदमी काम करते हैं उनमें से एक हो, यही तुम्हारी सजा है।
मैं खेतों में काम नहीं करूंगा।
चुप!
मैं खेतों में काम करूंगा, मगर मेरी एक छोटी सी गुजारिश है।
क्या?
ये जो मेरी बीवी है ना, ये भी उस चोरी में बराबर की हिस्सेदार थी। मैं चाहता हूँ ये भी खेतों में काम करे।
हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं।
देवता समान पति पर हाथ उठाती है।
सारे पैसे मैंने इस बक्से में रख दिए हैं।
इसे माँ जी को दे दीजिए।
ठहरिए, ये आप क्या कर रहे हैं? आपको भी कुछ अकल वकल है कि नहीं? ये पैसा माँ जी को देकर आप उनकी जिंदगी खतरे में डाल रहे हैं, पता है?
खतरे में? वो कैसे?
आप भी कितने भोले हैं। अरे माँ जी की आदत है बक्सा सिरहाने रखकर सोने की। अगर किसी रात मामा जी की नीयत खराब हो गई और वो पत्थर से माँ जी का सर फोड़कर पैसा लेकर गायब हो गए तो?
तुम ठीक कहती हो। पिताजी, ये बक्सा आप सुरु को ही दे दीजिए।
अब मुझे?
अरे तुम्हें नहीं तो और किसे?
नहीं नहीं।
इसे रखो, ये जोखिम का काम है, इसे तुम ही संभालो।
अच्छा, जैसा आप लोग ठीक समझे। आप लोग कहते हैं तो ये खतरा भी मैं उठा लेती हूँ। वैसे माँ जी के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, है ना माँ जी?
मुबारक हो, चाल की दाद देनी पड़ेगी। अच्छा खेलती हो,
आप ही से सीखा है सासू जी।
लेकिन इतना याद रखना कि मैं इस खेल की पुरानी माहिर हूं। आज तक मेरा मुकाबला कोई नहीं कर सका।
अभी तक आप कच्चे खिलाड़ियों के साथ खेल रहे थे सासू जी। मेरे जैसे पेशेवर खिलाड़ी के साथ आज तक आपका पाला नहीं पड़ा था। आप अपनी मोहरों की फिक्र कीजिए सासू जी।
तुझे अंदाजा नहीं है कि तू कितना खतरनाक खेल खेल रही है।
अरे खतरा ना हो तो खेल खेलने का मजा क्या है सासू जी। और फिर आप जैसे खिलाड़ी के साथ खेल खेलने का मौका रोज रोज थोड़ी मिलता है।
बहुत शौक है खेलने का, तो ठीक है, कल 12 बजने से पहले ये सारा रुपया तुम खुद अपने हाथों से लाकर मुझे दोगी। ये मेरी चुनौती है।
किसका तार है बहू?
रमेश को कॉलेज से निकाल दिया गया है।
क्या?
फिर वो डॉक्टर।
ये क्या कर रही हो बहू? घर छोड़ के मत जाओ। नहीं बहू, मेरी बात सुनो, मेरी बात तो सुनो।
हरगिज नहीं, मैं अब यहाँ एक पल भी नहीं रहने वाली। मेरा बाप कोई राह चलता भिखारी नहीं। मैं उनके सामने जाके खड़ी हो जाऊं तो मेरे पति के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
बहू, ये इस घर की इज्जत का सवाल है। मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ।
माँ, ये सब क्या हो रहा है?
मैं बताती हूँ, मेरे पति ने डॉक्टरी पढ़ी है और वो शहर में एक अस्पताल बनाना चाहते हैं। उसके लिए मैंने तुम्हारी माँ से 6 लाख रुपए मांगे और जानते हो उन्होंने मुझसे क्या कहा? कहती है ये राजू की जायदाद है और उसकी जायदाद का एक भी पैसा किसी ऐरे गहरे को नहीं दिया जा सकता।
सारी जायदाद तो भैया के नाम पर है। इस खानदान के अकेले भैया ही वारिस हैं, मैं तो सौतेला हूं ना।
ये तू क्या कह रहा है मुन्ना? माँ ने तो बिना सोचे कुछ कह दिया होगा, लेकिन तू ऐसा क्यों कह रहा है? तुझे अस्पताल बनाना है ना? बता तुझे कितने रुपए चाहिए?
6 लाख रुपए।
ठीक है सरू, कल जो रुपए तुमको संभाल के रखने के लिए दिए थे वो जरा ले आना।
जी। जी।
भैया, मैं तुम्हारे सारे रुपए अस्पताल खुलते ही सूद समेत वापस लौटा दूंगा।
क्या क्या कहा तूने? तू पागल हो गया जो तेरा मेरा कर रहा है? अरे मुन्ना, यहाँ जो कुछ भी हम सबका ही तो है।
ये लीजिए।
ये पैसे रमेश को दे दो।
भैया, मैं ये रुपए माँ जी के शुभ हाथों से लेना चाहूंगा।
हाँ, ये तो और भी अच्छा है। सुरू, ये पैसे का बक्सा माँ जी को दे दो।
जी।
एक मिनट भैया, वक्त क्या हुआ है?
12 बजने में 2 सेकंड बाकी हैं।
लाओ बहू।
बज गए 12, बज गए 12।
सुनिए, एक बात कहूँ, शहर में अस्पताल खोलने की बजाय अगर अपने गांव में ही खैराती दवाखाना खोल दिया जाए माँ जी के नाम से, तो उनका सम्मान कितना बढ़ जाएगा ना।
वाह क्या बात है, माँ जी के नाम से खैराती अस्पताल, अब तो बस ऐसे ही होगा।
शांति शांति। प्यारे भाइयों और बहनों, आज हमारे गांव में एक खैराती अस्पताल की नींव रखी जा रही है। इस महान कार्य का उद्घाटन हमारी महान सासू जी के शुभ हाथों द्वारा होगा, जिनके पवित्र नाम पर इस अस्पताल का नाम रखा जाएगा।
तालियां तालियां तालियां।
लाई। और ये दूसरा हार हमारे डॉक्टर साहब के लिए है, जिनके कर कमलों से आपका इलाज होगा, यानी कि हमारे प्यारे देवर जी, जो 5 साल तक शहर में आंखों में तेल डालकर पढ़ते रहे और तमाम डिग्रियां हासिल करने के बाद आपका दुख दूर करने आए हैं।
तालियां तालियां तालियां।
भाभी जी, ये हार वार मुझे
ये तो पहला हार है देवर जी, अभी तो बहुत हार बाकी हैं।
क्या मतलब?
मतलब इन्हीं हारों में तो आपकी जीत है देवर जी।
बंद करो। मैनावती देख रही है उसको कैसे फूलों के हार पहना रही है। परसों जब मैं देवी के मंदिर में गया था तो बकरों को बलि पर चढ़ाने से पहले ऐसे ही फूलों के हार पहनाए जा रहे थे। मुझको तो कुछ गड़बड़ लग रही है, कहीं इसको भी तो नहीं कहीं।
अरे इंस्पेक्टर साहब, देखा माँ के नाम का कितना प्रताप है। अभी अस्पताल की नींव भी नहीं पड़ी और इंस्पेक्टर साहब चले आए इलाज करवाने। आइए इंस्पेक्टर साहब आइए, मुंह मीठा कीजिए, आप ही लीजिए हवलदार साहब।
मैं मुंह मीठा करने नहीं आया हूं, मैं ड्यूटी पर हूं और काम से आया हूं।
किस काम से इंस्पेक्टर साहब?
कुछ खास नहीं, बस आपके भाई की मेडिकल की डिग्रियां देखना चाहता हूं।
मेडिकल की डिग्रियां देखना चाहते हैं? इंस्पेक्टर साहब, आप या तो मेरे भाई का मजाक उड़ा रहे हैं या उसका अपमान कर रहे हैं।
मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहा हूं। आप अपने भाई से कहिए वो अपनी डिग्रियां दिखा दे, मैं इत्मीनान कर लूंगा और चला जाऊंगा।
आप मेरे भाई पर शक कर रहे हैं? मेरे भाई पर?
देखिए मैं
सुनिए, बात को बढ़ाने से कोई फायदा नहीं है। आप देवर जी से कहिए ना कि इन्हें अपनी डिग्रियां दिखा दे और चलता कर दें।
तुम ठीक कहती हो सुरु। रमेश, दिखा दे इन्हें अपनी डिग्रियां।
इंस्पेक्टर साहब, एक मिनट प्लीज। इंस्पेक्टर साहब, बात बढ़ाइए नहीं, आप चाहे तो कुछ रुपए पैसे लेकर मुझे।
क्या कहा तुमने? ये क्या कर रहे हैं इंस्पेक्टर साहब? कॉलर छोड़िए, कॉलर छोड़िए मेरे भाई का। मेरा भाई को चोर उचक्का जो आप उसके साथ इस तरह बर्ताव कर रहे हैं?
आपका भाई इसी बर्ताव के लायक है क्योंकि ये धोखेबाज और झूठा है। मुझे घूस देने की कोशिश कर रहा था। आपके भाई के पास ना कोई डिग्री विग्री है और ना ही आपका भाई डॉक्टर है।
ये कैसे हो सकता है इंस्पेक्टर साहब? बक्से भरकर डिग्रियां शहर से लाया था मेरा भाई।
वो डिग्रियां नहीं, रद्दी कागज होंगे जो 2 रुपए किलो शहर में मिलते हैं।
इतना बड़ा विश्वासघात किया मेरे भाई ने, मेरी मां का सपना तोड़ दिया उसने।
नकली डॉक्टर बनने के जुर्म में मैं इसे गिरफ्तार करता हूं।
ऐसा मत कीजिए इंस्पेक्टर साहब, ऐसा मत कीजिए, हमारी इज्जत धूल में मिल जाएगी। मेरी मां किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगी। मैं आपके पांव पड़ता हूं इंस्पेक्टर साहब, मेरी मां के सम्मान के लिए इसे बख्श दीजिए, इसे बख्श दीजिए इंस्पेक्टर साहब।
आज तो इसे मैं चेतावनी देकर छोड़ देता हूं, लेकिन दोबारा अगर इसने ऐसी गलती की तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया इंस्पेक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। नालायक धोखेबाज, तूने मेरी मां के साथ इतना बड़ा विश्वासघात किया, सारा गांव उस पर थूक रहा है, उसकी हंसी उड़ा रहा है। तू सारी जिंदगी उसको धोखा देता रहा कि तूने डॉक्टरी की है।
राजू, राजू इसे रहने दीजिए माँ जी, बेचारे देवर जी को उनका ही हाथ भारी पड़ रहा है। अगर आप भी पीटना शुरू कर देंगी तो बेचारे झेल नहीं पाएंगे।
मैं कहती हूँ छोड़ मेरा हाथ।
नहीं माँ जी, गुस्सा थूक दीजिए, जाने दीजिए उसे। छोड़।
ये ले, रख। आज से तू मुझे इस घर में नहीं, खेतों में मजदूरों की तरह काम करता हुआ दिखाई देना चाहिए। अब जा, खड़े खड़े मुंह क्या देख रहा है, जा चल।
राजू बेटा, इन पैसों का क्या करूं जो तुमने रमेश को दिए थे?
इन्हें सुरु को दे दीजिए।
बहू, शतरंज के खेल में बड़ा मजा आ रहा है ना? सामने वालों के मोरे पे मोरे पिट रहे हैं।
हाँ बाबूजी, कल तो सिर्फ प्यादा ही पिटा था, आज वजीर भी पिट गया।
बहना, और कितना काम कराओगी जीजा जी? सुबह से शाम हो गई, अरे जान ले लोगे क्या?
मुझे यहाँ क्यों लाए? मैं अच्छे वाले शहर में थी। मुझे मेरी माँ की याद आ रही है।
मुझे मेरे बाप की याद आ रही है।
खाना तैयार है, सब भुक्कड़ आ जाओ।
खाना।
अरे खाना लग गया जी, खाना लग गया। दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम।
ये क्या किया बहू, हमारे खाना?
ये खाना तुम्हारा नहीं है पांडु, तुम्हारा खाना ये है।
हाजिर है।
दिन भर कुत्ते की तरह काम करके ये रोटी, ये मिर्च, ये प्याज, नहीं हमें नहीं खाना ये खाना। नहीं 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 नहीं।
ठीक है, मत खाओ, बाहर में जाओ। मैं ये खाना टॉमी को खिलाती हूँ। टॉमी, you you, खाओ खाओ। ये लो ये लो।
आपसे तो ज्यादा ये कुत्ता खुशकिस्मत है। आपको तो रोटी अभी सीधा कल दोपहर को मिलेगी।
कल दोपहर को, यानी कि 24 घंटे के बाद। ऐसा करते हैं कुत्ते से छीन लेते हैं। अरे कुत्ते,
प्यादा भी गया, वजीर भी गया, अब बस सिर्फ रानी बची है।
रानी हाथ में आ जाए बस तो शेर और मात।
पांडु, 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 कहाँ मर गया पांडु? छोड़ दो मुझे, मैं कहती हूँ छोड़ दो।
इतनी आसानी से हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे महारानी, बड़ी मुश्किल से तो हाथ आई हो। बहुत जरा कस के पकड़ना इसे।
आप चिंता मत कीजिए बाबूजी, मैंने बराबर आंटी में लिया हुआ है।
छोड़ दे मुझे।
सुरू, ये तुम लोगों ने मेरी माँ को क्यों पकड़ रखा है?
बेटा ये,
अरे खून, माँ ये खून कैसे निकला?
माँ जी आप चुप रहिए, ये ऐसी हालत में ज्यादा बोलना ठीक नहीं।
मुझे कुछ नहीं हुआ बेटा।
मैं बताती हूँ इन्हें। माँ जी सीढ़ी से नीचे उतर रही थी, अचानक चक्कर खाकर नीचे गिर गई। हाई ब्लड प्रेशर में अक्सर ऐसे ही होता है।
High blood pressure?
हाँ हाँ बेटा, हाई ब्लड प्रेशर, और ये उनको अक्सर होता है जिनको चर्बी ज्यादा चढ़ जाती है।
नहीं बेटा, मुझे कुछ नहीं हुआ।
ये नहीं हुआ, मेरी सहेली की माँ को भी यही बीमारी हुई थी। लापरवाही की वजह से उसे खून की 100 उल्टियां हुई। बेचारी ऐसी तड़प तड़प कर मरी कि भगवान दुश्मन को भी ऐसी मौत न दे।
शुभ शुभ बोल सुरू, ये ठीक कह रही है माँ, तेरी जिंदगी मेरे लिए बहुत कीमती है। ले जा माँ, मैं अभी डॉक्टर को लेकर आता हूँ।
अरे सुनो, आप क्या समझते हैं हमें माँ जी की कोई फिक्र नहीं है?
हाँ?
हमने तो डॉक्टर को पहले से ही खबर कर दी थी। अभी आते लो आ गए डॉक्टर साहब।
I am doctor TB malaria MDA FRC TUBWSY।
आइए आइए डॉक्टर साहब, देखिए इन्हें क्या हो गया।
किधर है मरीज? क्या हुआ आपको?
अरे डॉक्टर साहब, मरीज मैं नहीं, मरीज ये है।
मरीज ये है, मरीज कहाँ? अरे बाप रे, बाप रे, गड़बड़, बहुत गड़बड़। आप एक काम कीजिए, इनके लिए 2 बाबू, 2 गज सफेद कपड़ा, एक हंडी और आग का इंतजाम कीजिए।
ये आप क्या कह रहे हैं डॉक्टर साहब?
गड़बड़, बहुत गड़बड़। इनको दवा की नहीं दुआ की जरूरत है। ये मालिक
अरे आपने ऐसे कैसे कह दिया कि नहीं दवा की नहीं दुआ की जरूरत है? पहले चेक तो कीजिए।
करूंगा, जरूर करूंगा। क्या हुआ?
क्या हो गया मेरी बहना को? क्या हो गया?
ये कौन है बुड्ढा खुरसट?
ये मेरे मामा जी, मामा जी देखिए ना माँ को क्या हो गया।
अबे चुप, आवाज बंद, वक्त बहुत कम है, मुझे इलाज शुरू कर देना चाहिए।
ये पकड़ो।
इसको दो।
आप
डॉक्टर साहब, इन्हें क्या हो गया? मिर्गी आ गई लगता है।
अबे चुप चुप बैठो।
अरे क्या ठीक है?
अरे बाप रे, अरे बाप रे, अरे क्या हुआ, क्या हुआ? अबे हिलना बंद करो, करंट बंद हो गया।
दिखता नहीं क्या हालत कर दी मेरी।
हाँ, बाप रे, खोपड़ी का वोल्टेज 440 वोल्ट। इसका मतलब यह औरत अपने दिमाग का इस्तेमाल कुछ ज्यादा ही करती है। खतरनाक, बहुत ही खतरनाक।
डॉक्टर साहब, इसका कोई तो इलाज होगा।
है, बिल्कुल है। इनको नीम के पत्तों का शरबत पिलाया जाए।
नीम के पत्ते?
ये लो, पिलाओ।
नहीं राजू, मैं नहीं पीऊंगी बेटा।
इसे पी लो माँ, इससे आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी।
पी लीजिए माँ जी। हाँ माँ जी,
ये बहुत कड़वा होता है, मैं नहीं पी सकती।
माँ अपने राजू की खातिर पी लो,
मुझसे नहीं
हाँ माँ जी, अपने
पी लो माँ,
पिया जाएगा, मुझसे नहीं पिया जाएगा बेटा।
राजू के खातिर पी लो। पी लीजिए माँ जी।
पी लो माँ। डॉक्टर साहब, अब तो मेरी माँ बच जाएगी ना?
कोशिश करना मेरा फर्ज है। अब तो दवा पिला दी, अब इन्हें सुई देना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, ये इंजेक्शन तो बहुत बड़ा है।
हाँ, इसका असर भी बहुत बड़ा है। एक दिन गधी को दिया था, घोड़े के रेस में पहले आई थी।
मैं इंजेक्शन नहीं लूंगी।
नहीं तुम्हें लेना पड़ेगा।
नहीं, मैं इंजेक्शन नहीं लूंगी।
हाथ पकड़ो, पाँव पकड़ो, पाँव पकड़ो।
इंजेक्शन ले लो माँ, ले लो।
राजू बेटा, राजू।
हो गया, जो मैं कर सकता था वो मैंने कर दिया। आज से इन्हें आराम की सख्त जरूरत है। खाना पीना बंद, बिस्तर से उतरना नहीं।
ये आप क्या कह रहे हैं डॉक्टर साहब? सारा घर, सारा कारोबार यही तो संभालती हैं। दिन भर में सैकड़ों बार इन्हें तिजोरी खोलनी और बंद करनी पड़ती है। इतनी जिम्मेदारी का बोझ कौन उठाएगा?
अरे वाह, ये जो बहू जी आई हैं वो किस दिन काम आएंगी? चल हट, मैं पढ़ी लिखी हूँ और ऐसे छोटे मोटे कामों से मेरी इज्जत घटती है, समझी?
दूंगा एक हाथ ना तो सुसरी पढ़ाई लिखाई सब धरी की धरी रह जाएगी। चाबियां तो तुझे लेनी पड़ेंगी।
लेकिन
लेकिन लेकिन कुछ नहीं। माँ चाबी देना।
चाबी? मैं बेटा वो नहीं संभाल पाएगी बेटा।
माँ दो ना चाबी। देखता हूं कैसे नहीं संभालती। लाओ।
राजू।
आज से तुम्हारे ऊपर इस घर की पूरी जिम्मेदारी है। लो रखो चाबी।
नहीं, मैं चाबी नहीं रखूंगी।
मैंने कहा ना।
बहू, सास का बोझ उठाना बहू का कर्तव्य होता है। चाबी रख लो बेटी।
ठीक है, आप कहते हैं तो रख लेती हूँ।
चाबियां भी गई।
सुरू, सुरू क्या हुआ तुम्हें? हे भगवान, हमारे घर को किसकी नजर लग गई? डॉक्टर साहब देखिए ना इन्हें।
अरे ये क्या कर रहे हो? मुझे मालूम है मुझे क्या हुआ है।
तुम हंस रही हो मगर बताओ ना बात क्या है।
बात यह है कि
अरे बात क्या बताओ ना।
तुम बाप बनने वाले हो।
अरे वो तो ठीक है मगर क्या मैं बाप बनने वाला हूँ? शुरू मैं बाप बनने वाला हूँ। माँ, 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 मैं बाप बनने वाला हूँ। तुम दादी बनने वाली माँ। बाबूजी मैं बाप बनने वाला हूँ। बाबूजी मैं बाप बनने वाला हूँ। पांडु
जी मालिक।
जी वो तो खेत पे गए हैं, कुछ काम हो तो मैं उन्हें बता दूंगी।
पांडु से कहना कि भागकर मेरे ससुर के यहाँ जाए।
हाँ।
और उन्हें जाकर कह दे कि उनके दामाद ने कितनी बहादुरी का काम किया है।
जी मालिक।
<laughs> सुरु, सुरु।
ये क्या कर रही हो? क्या डॉक्टर साहब, क्या हो गया? क्या कर रही हो भाई? क्या कर रही हो?
क्या हुआ?
डॉक्टर साहब को क्या कर?
मेरे इंजेक्शन का असर हो रहा है, 3-4 घंटे में रेत जीत जाएगी।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मैनावती, मैनावती, हाय।
क्या हुआ रामदास?
साहिब, क्लच प्लेट और फ्यूल पंप दोनों खराब हो गए हैं।
बाप रे, अब पूरे खेत की जुताई एक दिन में कैसे खत्म होगी बाबूजी?
ठीक है पांडु, एक काम करते हैं, हम ही शहर जाके ट्रैक्टर के पार्ट्स ले आते हैं। चंपा।
जी बाबूजी।
तू घर पे जाके बोल दे कि हम कल सुबह तक आएंगे।
अच्छा बाबूजी।
चलते हैं, चलते हैं।
अच्छा बहन जी, मैं चलता हूँ, मुझे देर हो रही है, मैं फिर आऊंगा। और हाँ, ये सारा सामान मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ और सरू के लिए ये केसर।
ये केसर किस लिए?
भाई साहब, हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि अगर केसर गर्भवती स्त्री दूध में मिला के पिए तो संतान गोरी चिट्टी और खूबसूरत पैदा होती है। अच्छा, उससे कहिएगा कि ये रोज दूध में मिला के पिए।
जी।
अच्छा, चलता हूँ।
नमस्ते जी।
नमस्ते।
चलो शुरू हो जाओ, बहुत दिनों के बाद देसी घी के लड्डू हमें खाने को मिले हैं। अच्छा,
जरा सब्र करो भैया।
अरे बहना, अगर सरू आ गई तो ये सब खाने को नहीं मिलेगा, फिर वही बाजरे की रोटी और बथुए का साग।
पहले मेरी बात सुनो रमेश बेटा।
जी माँ।
ये ले चाबी और मेरी अलमारी में से जहर की वो बोतल निकालना।
जी।
अरे बहना, ये जहर की बोतल काहे को मंगवा रही हो? हम सबसे खुदकुशी करवाना चाहती हो क्या?
तुम्ही ने पूछा था ना भैया कि मेरा आखिरी दाव क्या होगा। ये मेरा आखिरी दाव होगा।
मैं समझा नहीं।
पानी सर से गुजर चुका है, अब इस घर में या तो वो जिंदा रहेगी या मैं।
बिल्कुल ठीक। अब जो कदम आगे बढ़ाया है उसे पीछे मत हटाना, उसकी मौत में ही हमारी जिंदगी है।
ये लो माँ।
मुझसे मुकाबला करना चाहती थी, जानती नहीं मैं नागिन हूँ, और नागिन अपने बच्चे तक को खा जाती है, फिर तुझे और तेरे बच्चे को कैसे छोड़ देगी। राजू बेटा।
हाँ माँ।
सरू की माँ नहीं है और ये उसका पहला बच्चा है, इसीलिए देखभाल तो हमें ही करनी होगी। आज उसके पिताजी आए थे और ये केसर देकर गए हैं। इसे दूध में मिलाकर जरूर पिला देना।
इससे क्या होता है माँ?
इससे बच्चा गोरा और सुंदर पैदा होता है।
अच्छा, मैं अभी पिला देता हूँ। सूर्य देखो, मैं तुम्हारे लिए। अरे क्या ठोका पीटी कर रही हो, और वो भी इस हालत में। चलो नीचे उतरो। ये मेरी इतनी बड़ी तस्वीर क्यों लगा रखी है?
राज की बात है, पहले मुझे अपनी बाहों में उठाओ फिर बताऊंगी।
ये लो।
कहते हैं गर्भवती औरत की आंखों के सामने जिसका चेहरा हमेशा रहता है, उसके होने वाले बच्चे का चेहरा भी वैसा ही हो जाता है।
सच?
और इसीलिए मैंने तुम्हारी तस्वीर लगाई है, ताकि तुम्हारा चेहरा हमेशा मेरी नजरों के सामने रहे और फिर थोड़े दिनों में बिल्कुल तुम्हारे जैसा एक नन्हा मुन्ना राजू पैदा हो।
फिर तो तुम ये तस्वीर हटा ही दो और अपनी तस्वीर लगा लो।
क्यों?
क्योंकि पहले लड़की होगी।
जाओ जी, पहले लड़का होगा।
मैं कह रहा हूं ना, पहले लड़की होगी।
लड़का होगा।
लड़की होगी।
ये क्या है?
केसर। अरे वो दूध, दूध कहाँ गया?
अरे पर जा कहाँ रहे हो?
ये केसर तुम्हारे पिताजी दे गए थे। वो कह रहे थे कि इसे दूध में मिलाकर पीने से होने वाला बच्चा गोरा चिट्टा और खूबसूरत पैदा होता है। इससे पहले कि दूध ठंडा हो जाए, इसे गटागट पी जाओ। लो। एक मिनट, एक मिनट।
हाँ?
मैं इसमें थोड़ा और केसर मिला देता हूं ताकि बच्चा खूब गोरा हो।
अरे अरे बस बस, ये केसर एक महीने के लिए है, आज ही खत्म कर दोगे क्या?
अरे खत्म हो जाएगा तो और आ जाएगा, तुम जल्दी से दूध पी लो।
अपने हाथों से पिलाओ ना।
अपने हाथों से पिला देता हूं। क्या हुआ?
वो मैं पहली बार तुम्हारे हाथों से केसर का दूध पी रही हूँ ना, मैं भगवान के सामने माथा टेक कर आती हूँ। क्या बात है चंपा, तुमने मुझे दूध पीने से क्यों रोक दिया?
इसलिए दीदी कि जो केसर वाला दूध आप पीने जा रही थी उसमें जहर मिलाया हुआ है।
क्या जहर?
हाँ दीदी, मैंने अपनी आंखों से माँ जी को केसर में जहर मिलाते हुए देखा है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
ऐसा हुआ है दीदी, ऐसा हुआ है। मैं अपने सुहाग की कसम खा के कहती हूँ, ऐसा ही हुआ है।
अरे सुरु, क्या हुआ? तुम्हारी पूजा खत्म हुई कि नहीं? जल्दी आओ, दूध ठंडा हो रहा है। पूजा हो गई तुम्हारी?
ये लो।
क्या बात है सुरु, ये किस लिए?
मैं किसी और का दिया हुआ जहर खाकर मरने की बजाय अपने पति के हाथों मरना पसंद करूंगी। ये लो और काट डालो मुझे।
ये अचानक क्या हो गया तुम्हें?
तुमने दूध में केसर मिलाया था ना, उस केसर में जहर मिला हुआ है।
जहर? क्या बकती हो? केसर में जहर मिला हुआ है? अरे ये केसर तो खुद तेरे पिताजी दे गए थे, वो अपनी बेटी को जहर देंगे?
मेरे पिताजी तो सिर्फ केसर दे गए थे, लेकिन तुम्हारी माँ ने उसमें जहर मिला दिया।
मेरी माँ ने दूध में जहर मिलाया? तू होश में तो है सुरु? ऐसा मत बोल, ऐसा मत बोल, तेरी जबान कटकर गिर जाएगी।
जुबान क्या, मैं तो पूरी कटकर गिरने को तैयार हूँ, क्योंकि मुझे मालूम था तुम मेरा विश्वास कभी नहीं करोगे। उठाओ ये कुल्हाड़ी और टुकड़े टुकड़े कर दो मेरे।
सुरु, मेरी माँ पर इतना बड़ा इल्जाम मत लगा सुरु, इतना बड़ा इल्जाम मत लगा। मेरी माँ हत्यारण हो, इससे पहले आसमान फट पड़ेगा, चांद सूरज अपना रास्ता बदल देंगे, ये धरती अपनी दूरी से हिल जाएगी, पर सब अपनी जगह पर है सुरु। ये इस बात का सबूत है कि तुमने जो कुछ भी कहा वो झूठ है। तुम झूठ बोल रही हो सुरु, झूठ बोल रही हो।
मैं झूठ बोल रही हूँ? अगर मैं झूठ बोल रही हूँ राजू, तो मेरा होने वाला बच्चा मेरे कोख में ही मर जाए।
तेरा विश्वास पक्का है तो मेरा विश्वास भी अटूट है। अब हम दोनों के बीच में यही साबित होना है ना कि इस दूध में जहर है या नहीं। तो इसमें मां को तकलीफ देने की जरूरत नहीं है, मैं ये खुद ही पीकर साबित कर देता हूं।
नहीं!
नहीं, ये तुमने क्या किया? मैं तुम्हारी मौत का कारण बन गई। अगर मुझे मालूम होता कि दूध तुम पी जाओगे तो मैं पी लेती। अब मैं क्या करूं? चलो चलो मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो। आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको डॉक्टर के पास लेके चलती हूँ।
छोड़ दो मुझे, तुम्हें डॉक्टर के पास जाना, तुम जाओ, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं यहीं रहूंगा।
हे भगवान, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? बाबूजी, बाबूजी! अरे वो नागिन, बोल दे इन्हें, बोल दे कि दूध में जहर मिला हुआ है, नहीं तो मेरा राजू नहीं बचेगा। अरे वो हत्यारन चुपचाप के खड़ी है, बोल दे इन्हें, बोल दे कि दूध में जहर मिला हुआ है।
खबरदार अगर मेरी मां के बारे में एक लफ्ज भी कहा तो मार डालूंगा तुझे।
मैं डॉक्टर को बुला कर लाती हूँ।
देखा मां, तुमने तुम पर शक करती है। डॉक्टर को बुलाने गई, बुलाने दो उसे, उससे भी सच्चाई का पता चल जाएगा। तूने मुझे अपने सगे बेटे से भी ज्यादा प्यार किया है और वो मुझे ऐसी मां के खिलाफ भड़का रही थी। उसने तुझे हत्यारन कहा है, वो कहती है तूने दूध में जहर मिलाया। अरे वो अभागन ये नहीं जानती कि मां की ममता जहर को भी दूध बना देती है।
मेरे पिताजी तो सिर्फ केसर दे गए थे, लेकिन तुम्हारी माँ ने उसमें जहर मिला दिया।
मां, इस संसार में आने के बाद बच्चे के मुंह से जो पहला शब्द निकलता है वो मां होता है। बड़ा होकर वो बहुत कुछ सीखता है, बोलता है, लेकिन मैंने मां के अलावा और कुछ नहीं सीखा, कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं जाना। बोलो मां, फिर तुमने ये सब क्यों किया? तुमने बस इतना कह दिया होता, देख राजू, मुझे तेरी सारी जायदाद चाहिए, यहां अंगूठा लगा दे, तुम्हारी कसम मां, मैं अंगूठा काट कर दे देता। अगर तुम कहती तो मैं अपना सर काट कर तुम्हारे कदमों में रख देता। फिर तुमने ये सब क्यों किया मां? बोलो मां, ये सब क्यों किया? मां, तेरे इस अभागी बेटी की आखिरी ख्वाहिश है, उसे जरूर पूरी कर देना मां।
औरतों का शमशान में जाना मना है, लेकिन तुम मेरे लिए जरूर आना। और मेरी चिता जलने से पहले मुझे एक बार सच्चे दिल से बेटा कहकर पुकारना, ताकि मैं शांति से मर सकूं। बस मां, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और कुछ नहीं मां।
डॉक्टर साहब, जल्दी चलिए, जल्दी आइए। ये सब
घबराने की कोई बात नहीं है बहू, हमने तुम्हारे पति को कमरे में बंद कर रखा है और उसकी चाबी हमारे पास है। अच्छा हुआ तुम डॉक्टर साहब को यहाँ ले आई। बेचारा जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रहा है, पर उसकी जान तो बचानी पड़ेगी ना। लेकिन उसके लिए तुम्हें एक छोटा सा कष्ट उठाना पड़ेगा, वसीयत के कागजात पर दस्तखत करने पड़ेंगे। <laughs>
कमीनों, जिंदगी भर तुम मेरे राजू को नोच नोच कर खाते रहे और आज उसकी मौत का भी सौदा करना चाहते हो। अरे जानवर भी इतने बेरहम नहीं होते। तुम्हें दौलत ही चाहिए ना, ले लो। बताओ कहाँ करने हैं दस्तखत?
रमेश,
तुम इन कागजों पर दस्तखत नहीं करोगी। दरवाजा खोल दो बहू।
क्या तू पागल हो गई है माँ?
छोड़ मुझे। चोर बदमाशों का भी ईमान होता है, वो भी भगवान से डरते हैं। लेकिन हम लोग इतना नीचे गिर गए कि उस भोले भाले राजू की जान लेने पे तुल गए, जो जिंदगी भर भगवान की नहीं मुझ जैसी डायन की पूजा करता रहा। लेकिन आज अगर हम उसे बचा लें तो हो सकता है हमारे पाप धुल जाए, हो सकता है भगवान हमें माफ कर दे।
लेकिन आज अगर वो मर गया तो ये सिर्फ राजू की हत्या नहीं होगी, ये हर मां की हत्या होगी, मां शब्द की पवित्रता की हत्या होगी और हत्यारन होंगी मैं, एक मां।
क्या बकवास कर रही हो बहना? ये अचानक राजू के लिए तुम्हारे मन में ममता कहां से जाग उठी? अरे जिस दौलत को पाने के लिए हमने 15 साल तक झक मारी उसे ऐसे ही लुटा देंगे? अरे कम से कम अपने सगे बेटे के बारे में तो सोच।
कैकेयी ने तो अपने भरत के लिए राम को सिर्फ 14 साल का वनवास ही दिया था, लेकिन मैंने भरत के लिए अपने राम को मौत दे दी। रमेश, अगर तेरे दिल में अपनी मां के लिए जरा सा भी प्यार और आदर है तो दे दे मुझे चाबियां।
पहले मुझे वसीयत के कागज दो, फिर मैं चाबी दूंगा।
देख बेटा। सरो, सरो,
ये वसीयत के कागज मुझे दे दे मां, वरना मैं।
अपनी मां से इस तरह बात करते हैं? शाबाश बेटा, अच्छा किया, बहुत अच्छा सिला दिया अपनी मां के दूध का। लेकिन इसमें तेरा कोई कसूर नहीं है रमेश। अरे ये तो भगवान की लाठी है जो आज थप्पड़ बनकर मेरे गाल पर पड़ी है। साबित कर दिया तूने आज कि मुझ जैसी नागिन की कोख से तुझ जैसा सपोला ही पैदा हो सकता है, मेरे राजू जैसा बेटा नहीं। लेकिन इतना याद रखना, तू चाहे मेरी जान ले ले, मैं ये कागज तुझे नहीं दूंगी,
किसी तरह ये कागज मुझे दे दे मां, वरना मुझे दूसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा।
ये औरत पागल हो गई रमेश, फौरन इसे कागज छीन ले,
ये कागज मुझे दे दे मां।
नहीं दूंगी।
नहीं दोगी?
राजू, राजू,
फौरन कागज छीन ले।
राजू, राजू बेटा, राजू, राजू, राजू बेटा, राजू, राजू, राजू बेटा।
बाबूजी, मैं ये घर छोड़ के जा रहा हूं। मैं जानता हूं कि संतान का कर्तव्य है कि बुढ़ापे में अपनी माँ बाप की सेवा करे, लेकिन शायद ये मेरी किस्मत में नहीं था, इसलिए मैंने जमीन जायदाद माँ के नाम कर दी है। मेरी माँ का ख्याल रखना बाबूजी। चलो शुरू।
माँ, ये क्या कर रही हैं आप?
मैं जानती हूँ बेटा, मैं तेरी गुनहगार हूँ, जो चाहे मुझे सजा दे, लेकिन अपनी माँ को छोड़ के मत जा बेटा, मत जा। ये जमीन जायदाद मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। मुझे मेरा बेटा, मेरा राजू चाहिए, मेरा बेटा चाहिए, मेरा राजू बेटा चाहिए।
खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। आज मुझे मेरी माँ ने बेटा कह के बुलाया है। खुशियों का दिन आया है, जो मांगा वो पाया है। आज मुझे मेरी माँ ने बेटा कह के बुलाया है। माँ मेरी माँ, माँ मेरी माँ। माँ मुझे तेरे आंचल में पलना है, थाम के उंगली तेरे साथ चलना है। पूजा का मेरी वरदान है तू, मेरे लिए तो भगवान है।